Hello everyone, welcome back to Select IAS। दोस्तों, आज की वीडियो में हम Vision IAS की Monthly Magazine को डिस्कस करेंगे और ये मैगजीन आपकी November 2023 के लिए है। तो ये आपकी मैगजीन अभी आ चुकी है और आज की वीडियो में हम इसे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए एक बार आपको इस मैगजीन का इंडेक्स दिखाते हैं, किस प्रकार से यहाँ पर न्यूज़ को कवर किया गया है। देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर Polity and Governance की आपकी अलग न्यूज़ दी गई है। दूसरा आपका जो पार्ट है वो इंटरनेशनल रिलेशन का है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध से रिलेटेड आपका अलग करंट अफेयर यहाँ पर कवर किया गया है। इन सभी की अलग-अलग वीडियोस आएँगी, अलग-अलग क्लास होंगी, तो आपको उन्हें देखना है। तीसरा आप देख सकते हैं, तीसरा आपका इकोनॉमिक्स से रिलेटेड करंट अफेयर यहाँ पर दिया गया है। चौथा आपका यहाँ पर देखिए, एक मिनट, चौथा यहाँ पर आपका सिक्योरिटी से रिलेटेड करंट अफेयर है। पांचवा पर्यावरण एनवायरनमेंट से रिलेटेड करंट अफेयर है। और छठा आपका यहाँ पर सोशल इश्यूज, जो भी इस मंथ के अंदर सामाजिक मुद्दे आपके चर्चा में रहे हैं वो आपका यहाँ पर दिए गए हैं, इन्हें भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए, सातवां जो है आपका यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड करंट अफेयर दिया गया है। आठवां पार्ट आपका कल्चर से रिलेटेड करंट अफेयर का होगा और नौवां पार्ट यहाँ पर आपका एथिक्स, नीति शास्त्र से रिलेटेड जो भी आपका चर्चा में है उसे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दसवां आपका स्कीम्स इन न्यूज, सुर्खियों में रही योजनाओं को यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार से Vision IAS की मैगजीन को 10 सेक्शन में बांटा जाता है, अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग करंट अफेयर को यहाँ पर कवर किया जाता है। आज की वीडियो में हम Polity and Governance से रिलेटेड करंट अफेयर को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले है आपके सामने Polity and Governance। इसमें सबसे पहला टॉपिक है हमारा इलेक्टोरल फंडिंग, चुनावी फंडिंग। इलेक्टोरल फंडिंग क्या होती है, इसके सभी डायमेंशन को आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इलेक्टोरल फंडिंग, चुनावी फंडिंग, ये आपका न्यूज में क्यों है। देखिए, तो ये न्यूज में क्यों है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय निर्वाचन आयोग से चुनावी बॉन्ड के जरिए राजनीतिक दलों को मिले धन का डेटा पेश करने का निर्देश दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चुनावी बॉन्ड के जरिए राजनीतिक दल, राजनीतिक दल, सॉरी, राजनीतिक दलों को मिले धन का डेटा पेश करने का निर्देश दिया गया है। इसके लिए 30 सितंबर 2023 तक का डेटा मांगा गया है। इसीलिए आपका इलेक्टोरल फंडिंग, चुनावी फंडिंग, ये आपका न्यूज में है। चलिए बात करते हैं इससे रिलेटेड कुछ अन्य इसी से संबंधित तथ्यों की। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में जारी अपने अंतरिम निर्देश के संदर्भ में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कहा है कि वह 30 सितंबर 2023 तक का डेटा पेश करे। गौरतलब है कि 2019 में चुनावी बॉन्ड के खिलाफ association for democratic reforms ADR की एक याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को राजनीतिक दलों द्वारा प्राप्त चुनावी बॉन्ड पर डेटा पेश करने का निर्देश दिया था।
इसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को 105 दलों से स्टेटस रिपोर्ट प्राप्त हुई थी। भारतीय स्टेट बैंक ने खुलासा किया है कि केवल 25 राजनीतिक दलों ने ही चुनावी बॉन्ड्स प्राप्त करने के लिए आवश्यक बैंक खाते खोले हैं। तो आप देख सकते हैं भारतीय स्टेट बैंक ने यह बताया कि केवल 25 राजनीतिक दलों ने ही चुनावी बॉन्ड्स प्राप्त करने के लिए आवश्यक बैंक खाते खोले थे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं चुनावी फंडिंग की स्थिति यहाँ पर आपको बताई गई है। हाल ही में एडीआर ने, एडीआर आपका एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने चुनावी फंडिंग पर डेटा जारी किया है। इस डेटा के अनुसार वित्त वर्ष 2004-5 और 2014-15 के बीच की 11 वर्ष की अवधि के दौरान राजनीतिक दलों को अपनी कुल आय का 69% हिस्सा अज्ञात स्रोतों से मिला था। वित्त वर्ष 2021-22 के लिए राष्ट्रीय दलों की आय के स्रोत आप देख सकते हैं 66% यहाँ पर लगभग अज्ञात स्रोतों से आय मिली है, 23.74% ज्ञात स्रोतों से आय यहाँ पर मिली है। देखिए अभी बात करते हैं चुनावी फंडिंग से जुड़ी चिंताओं की। सबसे पहला चुनावी फंडिंग से जुड़ी चिंताएँ हैं। सबसे पहला अत्यधिक खर्च। देखिए वर्ष 2019 में हुए लोकसभा चुनाव को कहीं भी होने वाला अब तक का सबसे महँगा चुनाव माना गया था। सेंटर फॉर मीडिया स्टडीज की एक रिपोर्ट के अनुसार 2019 के चुनाव में लगभग आप देख सकते हैं इतना करोड़ रुपया खर्च किया गया था। दूसरा जो चैलेंज है, दूसरी चिंता है चुनावी फंडिंग से जुड़ी, समान अवसर। चुनाव में धनबल के बढ़ते प्रयोग से सबको समान अवसर उपलब्ध नहीं हो पाता है, क्योंकि यह सक्रिय रूप से छोटे राजनीतिक दलों और स्वतंत्र उम्मीदवारों को चुनाव में भाग लेने से रोकता है। तीसरा है नगद लेन देन। भारत में बड़े पैमाने पर चुनावी फंडिंग नगद लेन देन के रूप में की जाती है। इससे धन के स्रोतों का पता लगाना कठिन हो जाता है। परिणाम स्वरूप भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है और पारदर्शिता में कमी आती है। वर्तमान नियमों के अनुसार राजनीतिक दलों को बीस हजार रुपए से कम के सभी दान या चंदे को उजागर नहीं करना पड़ता है। नेक्स्ट है आपका कारपोरेट और राजनीतिक दलों का गठजोड़। राजनीतिक दलों को कॉरपोरेट जगत से प्राप्त होने वाले चंदे में काफी वृद्धि हुई है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चुनावी फंडिंग से जुड़ी हुई चिंताएँ यहाँ पर आपको बताई गई हैं। इस प्रकार के वित्त पोषण का प्रभाव क्या पड़ता है, तो इसका प्रभाव ये होता है, इससे काले धन के प्रसार में वृद्धि होती है। दूसरा, राजनीतिक दल ऐसे उम्मीदवारों को प्राथमिकता देते हैं जो अपने चुनाव का खर्च स्वयं उठा सके। तीसरा, अवसर की समानता को कम करता है। चौथा, राजनीति का अपराधीकरण बढ़ता है। तो इस प्रकार के वित्त पोषण के प्रभाव यहाँ पर हमने देखे। इस प्रकार के वित्त पोषण से राजनीति का अपराधीकरण बढ़ता है, अवसर की समानता कम होती है, अपने चुनाव का स्वयं खर्च उठा सके। इसके अलावा काले धन के प्रसार में वृद्धि होती है। इन्हें, इन पॉइंट्स को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। चलिए बात करते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड्स, चुनावी बॉन्ड्स की। देखिए अभी यहाँ पर हम चुनावी बॉन्ड्स को डिटेल में समझेंगे।
चुनावी बॉन्ड्स की शुरुआत 2017-18 में की गई थी। चुनावी बॉन्ड्स वस्तुतः धारक को मिलने वाले ब्याज रहित या ब्याज मुक्त लिखत होते हैं। इन्हें भारत का कोई नागरिक या भारत में निगमित या स्थापित कंपनियां या संस्थाएं खरीद सकते हैं। कोई नागरिक या कंपनी इन बॉन्ड्स को डिजिटल फॉर्म में या डिजिटल फॉर्म में या फिर चेक के रूप में खरीद सकता है। सरल भाषा में चुनावी बॉन्ड्स के जरिए किसी राजनीतिक दल को दान या चंदा दिया जाता है। तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स क्या होते हैं, चुनावी बॉन्ड्स क्या होते हैं? चुनावी बॉन्ड्स के जरिए किसी राजनीतिक दल को दान या चंदा दिया जाता है, तो ये आपका ये होते हैं। केवल भारतीय स्टेट बैंक को ही चुनावी बॉन्ड बेचने के लिए अधिकृत किया गया है, इस पॉइंट को यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके अलावा भारतीय स्टेट बैंक द्वारा इन्हें एक हजार रुपये से दस हजार रुपये, एक लाख रुपए से दस लाख रुपए और एक करोड़ रुपए की रेंज में बेचा जाता है। चुनावी बॉन्ड्स को केवाईसी नियमों के पालन में खोले गए खातों के जरिए ही खरीदा जा सकता है। कोई व्यक्ति या कंपनी कितनी भी संख्या में चुनावी बॉन्ड्स खरीद सकता है। ये जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर माह में दस दिनों की अवधि के लिए खरीद हेतु उपलब्ध रहते हैं। तो ये हैं आपके इलेक्टोरल बॉन्ड, चुनावी बॉन्ड्स। चलिए बात करते हैं चुनावी बॉन्ड्स के लाभ क्या होते हैं। सबसे पहला, ये राजनीतिक दलों के लिए उन औपचारिक बैंकिंग चैनलों के माध्यम से दान चंदा प्राप्त करना सुनिश्चित करते हैं जिनका सरकारी अधिकारियों द्वारा ऑडिट किया जा सके। इस प्रकार ये पारदर्शिता को बढ़ावा देते हैं। दूसरा, दानदाताओं की पहचान गोपनीय रखी जाती है। इससे उनके राजनीतिक जुड़ाव के बावजूद प्रतिशोध या धमकी का जोखिम कम हो जाता है। तीसरा, चुनावी बॉन्ड्स के सभी लेन देन चेक या डिजिटल माध्यम से किए जाते हैं। तो ये आपके चुनावी बॉन्ड्स के लाभ यहाँ पर बताए गए हैं। नेक्स्ट है आपका चुनावी बॉन्ड्स से जुड़ी चिंताएं क्या सब हो सकती हैं। देखिए, सबसे पहली, फंड के स्रोत के संबंध में पारदर्शिता का अभाव होता है। दूसरा, इन बॉन्ड्स की प्रकृति ऐसी है कि ये अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत नागरिकों को मिले सूचना के अधिकार का उल्लंघन करता है। तीसरा, दानकर्ता का नाम छुपाने से स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के सिद्धांत के साथ समझौता हो सकता है। चौथा, सेल कंपनियों का राजनीतिक दलों को फंड देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंकि इन पर सात पॉइंट पाँच प्रतिशत वार्षिक लाभ सीमा हटा दी गई है। साथ ही भारत में स्थित विदेशी कंपनियों की सहायक कंपनियों को भी दान करने की अनुमति दी गई है। तो ये चुनावी बॉन्ड से जुड़ी यहाँ पर चिंताएं हैं। इन पॉइंट्स को आपको अच्छे से लर्न करना है। देखिए आगे की राह क्या हो सकती है, चलिए बात करते हैं आगे की राह को लेकर। देखिए, सबसे पहला है चुनावों का राज्य द्वारा वित्त पोषण, स्टेट फंडिंग किया जाना। तो आपने काफी बार स्टेट फंडिंग के बारे में सुना होगा। स्टेट फंडिंग क्या है? स्टेट फंडिंग बेसिकली चुनावों का राज्य द्वारा वित्त पोषण किया जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंद्रजीत गुप्ता समिति नाइनटीन नाइंटी एट जैसी अलग-अलग समितियों ने आर्थिक रूप से कमजोर राजनीतिक दलों के लिए समान अवसर उपलब्ध करवाने हेतु चुनावों की राज्य द्वारा फंडिंग का समर्थन किया है।
दूसरा, पारदर्शिता। चुनावी फंडिंग को पारदर्शी बनाने के लिए सभी दानदाताओं का विवरण आरटीआई के तहत सार्वजनिक जांच के लिए उपलब्ध कराया जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि ऐसा प्रावधान नेपाल, जर्मनी, फ्रांस, अमेरिका और जापान जैसे देशों में किया गया है। तीसरा, सक्रिय होकर प्रकटीकरण पर बल। दलों को सभी प्रकार के दान और सदस्यता शुल्क आदि के भुगतान के तरीकों को आयकर विभाग एवं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के समक्ष प्रतिवर्ष प्रस्तुत की जाने वाली अपनी ऑडिट रिपोर्ट की अनुसूचियों में घोषित करना चाहिए। इसके अलावा राजनीतिक दलों द्वारा प्रस्तुत वित्तीय दस्तावेजों की जांच कैग और ECI election commission of India की ओर से प्राधिकृत किसी संस्था द्वारा वार्षिक रूप से की जानी चाहिए। इससे उनके वित्त पोषण के संबंध में पारदर्शिता एवं जवाबदेही सुनिश्चित की जा सकेगी। नेक्स्ट है आपका कर छूट। ECI election commission of India ने सिफारिश की है कि कर छूट केवल उन राजनीतिक दलों को ही दी जानी चाहिए जो लोकसभा या विधानसभा चुनाव लड़ते हैं और सीटें जीतते हैं। गौरतलब है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यह भी सिफारिश की है कि 2000 रुपये से अधिक का दान और चंदा देने वाले सभी दानदाताओं का विवरण सार्वजनिक डोमेन में रखा जाना चाहिए। इसके अलावा राजनीतिक दल को आरटीआई के दायरे में लाना, राष्ट्रीय और क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के लिए यह अनिवार्य किया जाना चाहिए कि वे आरटीआई अधिनियम के तहत सभी जानकारी प्रदान करें। इससे राजनीतिक दलों, चुनाव और लोकतंत्र को मजबूती प्राप्त होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आगे की राह है जो इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड कुछ उपाय किए जा सकते हैं। देखिए, तो यहाँ पर आपका ये टॉपिक समाप्त हो जाता है। अभी दूसरा टॉपिक है आपका चुनावी साक्षरता, इलेक्टोरल लिटरेसी क्या होता है, चलिए इसे समझते हैं। सबसे पहले इलेक्टोरल लिटरेसी, चुनावी साक्षरता आपका न्यूज में क्यों है? तो हाल ही में भारतीय निर्वाचन आयोग ने चुनावी साक्षरता को देश भर के स्कूलों तक ले जाने के लिए शिक्षा मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। चुनावी साक्षरता पर एमओयू से जुड़े कुछ मुख्य बिंदु आप यहाँ पर समझ सकते हैं। देखिए, इसका उद्देश्य सभी स्कूलों में कक्षा 6 से 12 तक के पाठ्यक्रम में मतदाता शिक्षा और चुनावी साक्षरता को शामिल करना है। चुनावी साक्षरता क्या है, इलेक्टोरल लिटरेसी क्या होती है? देखिए, सरकार के बारे में जानकारी, देश द्वारा सामना किए जा रहे प्रमुख आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक मुद्दों के बारे में जानकारी का होना, लोकतंत्र के महत्व का ज्ञान होना, महिलाओं और पुरुषों के समान अधिकारों की जानकारी होना, ये आपका चुनावी साक्षरता के अंतर्गत आता है। यही आपकी इलेक्टोरल लिटरेसी है। जब आप अपनी सरकार के बारे में जानते हैं, देश के सामने प्रमुख आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक मुद्दों के बारे में जानकारी रखते हैं, लोकतंत्र के महत्व को समझते हैं, महिलाओं और पुरुषों के समान अधिकारों की जानकारी रखते हैं, तभी आप इलेक्टोरल लिटरेसी के बारे में जानते हैं। देखिए, स्कूलों और कॉलेजों में चुनावी साक्षरता क्लब स्थापित करने के लिए राज्य शिक्षा विभागों के भीतर जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा दिया जाएगा। इसके अलावा प्रत्येक उच्च माध्यमिक विद्यालय में एक कमरे को डेमोक्रेसी रूम का नाम दिया जाएगा। इसका उद्देश्य नियमित रूप से मतदाता शिक्षा सामग्री का प्रदर्शन करना, साल भर निरंतर चुनावी और लोकतंत्र शिक्षा संबंधी गतिविधियों को आयोजित करना है। चुनावी देखिए एनसीईआरटी चुनावी साक्षरता पर कंटेंट शामिल करने के लिए पाठ्य पुस्तकों को प्रस्तुत और अपडेट करेगी। इसके अलावा एनसीईआरटी राज्य शिक्षा बोर्डों और अन्य बोर्डों को भी इसका पालन करने की सलाह देगी। चलिए अभी बात करते हैं चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई कुछ पहलों के बारे में। सबसे पहली है आपके सामने सुव्यवस्थित मतदाता शिक्षा एवं निर्वाचक सहभागिता कार्यक्रम। यह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का एक प्रमुख कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य भारत में मतदाता शिक्षा प्रदान करना, मतदाताओं के बीच जागरूकता बढ़ाना, मतदाता की जानकारी को बढ़ावा देना है। दूसरा है चुनावी साक्षरता क्लब। तो इस अभियान के तहत इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया देश भर के संस्थानों के परिसर में आ, इलेक्शन कमीशन देखिए ये आपका स्थापित कर रहा है। इलेक्शन सॉरी चुनावी साक्षरता क्लब को यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ईएलसी रुचिकर गतिविधियों के जरिए स्कूली छात्रों को चुनावी साक्षरता में शामिल करने का एक मंच है। यह उन्हें उनके चुनावी अधिकारों के प्रति संवेदनशील बनाएगा, साथ ही उन्हें पंजीकरण एवं मतदान की चुनावी प्रक्रिया से परिचित कराएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मतदाता साक्षरता क्लब ईएलसी से संबंधित पहले देखिए सरकारी विभागों, निजी संगठनों और संस्थाओं में मतदाता जागरूकता फोरम का गठन किया गया है। कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में नए मतदाताओं के लिए ईएलसी मतदाता साक्षरता क्लब का गठन किया जाएगा, किया गया है। औपचारिक शिक्षा प्रणाली से बाहर के लोगों के लिए चुनावी पाठशाला का गठन किया गया है। इसके अलावा माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में भावी मतदाताओं के लिए ईएलसीज का गठन किया गया है। देखिए बात करते हैं आगे की राह क्या हो सकती है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला शिक्षकों का प्रशिक्षण काफी ज्यादा जरूरी है। छात्रों को प्रभावी ढंग से चुनावी साक्षरता प्रदान करने हेतु शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के लिए सेमिनार का आयोजन करना चाहिए। दूसरा अभियान, जनता के बीच चुनावी साक्षरता बढ़ाने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग नियमित रूप से अभियान आयोजित कर सकता है। तीसरा तीसरा है ग्रामीण क्षेत्रों में चुनावी साक्षरता कार्यक्रमों को बढ़ावा देने के लिए फंडिंग में वृद्धि करनी चाहिए। साथ ही गैर सरकारी संगठनों और ग्राम सभाओं के साथ समन्वय स्थापित करना चाहिए। तो ये कुछ आगे की राह सॉल्यूशन यहाँ पर हो सकता है। इसी के साथ आप देख सकते हैं 2016 से 2025 के लिए चुनावी साक्षरता पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की रणनीतिक योजना। सबसे पहले मतदाताओं के बीच जागरूकता बढ़ाना और नैतिकता आधारित चुनावी भागीदारी को प्रोत्साहित करना। दूसरा, चुनावी लोकतंत्र के बारे में सतत शिक्षा प्रदान करने हेतु साधन और सामग्री विकसित करना। तीसरा, व्यापक सहभागिता के लिए साझेदारी निर्मित करना।
चलिए अभी देखते हैं नेक्स्ट न्यूज। नेक्स्ट है आपके सामने राज्यपाल की भूमिका, रोल ऑफ गवर्नर। राज्यपाल की क्या भूमिका होती है और ये आपका न्यूज में क्यों है, चलिए सबसे पहले इसे समझते हैं। तो राज्यपाल की भूमिका ये आपका न्यूज में क्यों है? हाल ही में केरल, तमिलनाडु और पंजाब ने लंबित विधेयकों को लेकर अपने अपने राज्यपालों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। ये काफी ज्यादा आपका न्यूज में रहता है, इसीलिए राज्यपाल की भूमिका पर आज हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए इसी, इसी से रिलेटेड कुछ अन्य संबंधित तथ्यों को हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केरल सरकार ने विधानसभा द्वारा पारित आठ विधेयकों के संबंध में राज्यपाल की ओर से कोई कार्यवाही न करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। इनमें से कुछ विधेयक राज्यपाल के पास दो वर्ष से अधिक समय से लंबित हैं। पंजाब में वहां के राज्यपाल ने तीन धन विधेयकों को रोक दिया था। इसके अलावा तमिलनाडु सरकार ने अपनी याचिका में कहा है कि राज्यपाल से बारह विधेयकों को मंजूरी नहीं मिली है और वे लंबित पड़े हुए हैं। साथ ही कई मामलों में जांच को सीबीआई को हस्तांतरित करने की मंजूरी देने में भी देरी की जा रही है। इसके यहाँ, यहाँ पर आप बात करते हैं राज्यपाल के पद के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या सब होते हैं। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं विधेयकों के संबंध में विकल्प। संविधान के अनुच्छेद 200, 200 के तहत किसी विधेयक को कानून बनाने के लिए राज्यपाल से सहमति लेना अनिवार्य होता है। इस संबंध में राज्यपाल को कुछ विकल्प दिए गए होते हैं। आप देख सकते हैं राज्यपाल को प्राप्त विकल्प और विधेयक की स्थिति। सबसे पहला विकल्प होता है राज्यपाल के पास विधेयक को सहमति देना। अगर विधेयक को राज्यपाल के द्वारा सहमति दे दी जाती है तो विधेयक कानून बन जाता है। इसके अलावा दूसरा विकल्प होता है विधेयक पर सहमति रोकना। अगर राज्यपाल विधेयक पर सहमति नहीं देता है तो विधेयक कानून नहीं बन पाता है। तीसरा विकल्प होता है जितनी जल्दी हो सके विधेयक को पुनर्विचार हेतु विधायिका को लौटा देना। ऐसी परिस्थिति में यदि विधेयक को सदन या सदनों द्वारा संशोधन सहित या उसके बिना फिर से पारित कर दिया जाता है और राज्यपाल के समक्ष अनुमति के लिए प्रस्तुत किया जाता है तो राज्यपाल अनुमति देने के लिए बाध्य होता है। संविधान ऐसी कोई समय सीमा निर्धारित नहीं करता है जिसके भीतर राज्यपाल को विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस करना होता है। यह केवल जितनी जल्दी हो सके पर जोर देता है। चौथा विकल्प राज्यपाल के पास होता है विधेयक को राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित करना। ऐसी परिस्थिति में राष्ट्रपति या तो अपनी सहमति दे सकता है या सहमति को रोक सकता है। राष्ट्रपति राज्यपाल को अपने संदेश के साथ विधेयक को राज्य विधानमंडल को लौटाने का निर्देश भी दे सकता है। ऐसा विधेयक यदि राज्य विधानमंडल द्वारा संशोधन के साथ या बिना किसी संशोधन के फिर से पारित किया जाता है तो उसे फिर से राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा।
देखिए, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं राज्यपाल के पद के लिए संवैधानिक प्रावधान की। अभी हमने आर्टिकल 200 अनुच्छेद 200 की यहाँ पर बात की है। यह राज्यपाल को 3-4 विकल्प यहाँ पर प्रदान करता है विधेयकों के संबंध में। दूसरा, राष्ट्रपति के लिए विधेयक आरक्षित करना। ऐसे मामले में विधेयक आरक्षित करना अनिवार्य है जहां राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक राज्य उच्च न्यायालय की स्थिति को खतरे में डालते हैं। इसके अतिरिक्त यदि विधेयक निम्नलिखित प्रकृति का हो तो राज्यपाल उसे भी आरक्षित कर सकता है। सबसे पहला, जो अधिकारतित अर्थात संविधान के प्रावधानों के विरुद्ध हो, राज्य की नीति के निदेशक तत्वों का विरोध करता हो, देश के व्यापक हित के खिलाफ हो, अत्यधिक राष्ट्रीय महत्व का हो या संपत्ति के अनिवार्य अधिग्रहण से संबंधित हो। देखिए, इसके अलावा राज्यपाल को कुछ विवेकाधीन शक्तियां भी दी गई हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, आर्टिकल 163 में यह उल्लिखित है कि राज्यपाल मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह से कार्य करने के लिए बाध्य है। हालांकि कुछ मामलों में राज्यपाल अपने विवेक से भी कार्य कर सकता है। जैसे यदि कोई प्रश्न उठता है कि क्या राज्यपाल को अपने विवेक से कार्य करने की आवश्यकता है तो उस संबंध में राज्यपाल का निर्णय अंतिम होता है। हालांकि नवाब रेबियावाद 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया था कि यदि राज्यपाल अपने क्षेत्राधिकार या शक्ति से परे अपने विवेक का प्रयोग करता है तो उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। चलिए अभी बात करते हैं राज्यपाल की भूमिका के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के क्या सब निर्णय आए हुए हैं। सबसे पहले आपके सामने है एस आर बोम्मईवाद 1994 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया था कि राज्यपाल को अपनी विवेकाधीन शक्ति का उपयोग दुर्लभ और असाधारण परिस्थितियों में ही करना चाहिए। साथ ही राज्यपाल की व्यक्तिगत संतुष्टि न्यायिक समीक्षा के अधीन होनी चाहिए। दूसरा है शमशेर सिंह वाद 1974 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि यदि राज्यपाल किसी विधेयक पर सहमति रोकने या उसे राज्य विधानमंडल को लौटाते समय अपनी विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग नहीं करता है तो उसे मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करना जरूरी हो जाता है। बात करते हैं अभी हालिया निर्णय के बारे में। तो अभी पंजाब राज्यवाद 2023 का है। यदि राज्यपाल किसी विधेयक पर सहमति रोकने का निर्णय लेता है तो राज्यपाल को उस विधेयक का पुनर्विचार के लिए विधायिका को वापस भेजना पड़ेगा। ऐसे विधेयक को राज्यपाल के पास अनिश्चित काल तक नहीं रखा जा सकता है। देखिए, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि अनुच्छेद 200 के अनुसार राज्यपाल के पास केवल तीन विकल्प हैं: सहमति देना, सहमति को रोकना या राष्ट्रपति के पास भेजना। इनमें से किसी भी विकल्प का उपयोग करने के बाद राज्यपाल किसी अन्य विकल्प का उपयोग नहीं कर सकता है। इसके अलावा उपकुलपतिवाद 2023।
का है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है कि राज्यपाल विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में अपनी सांविधिक क्षमता में कार्य करते समय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं है। नेक्स्ट है आपका तमिलनाडु राज्यपालवाद 2023। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है यदि राज्यपाल राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेजता है और राज्य विधानमंडल उस विधेयक को पुनः पारित करके राज्यपाल के पास भेजता है, तब राज्यपाल उस विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित नहीं रख सकता है। तो ये थे आपके हालिया निर्णय जो अभी सुप्रीम कोर्ट के राज्यपाल की स्थिति को लेकर आए थे। अभी बात करते हैं राज्यपाल की भूमिका से संबंधित मुद्दे। देखिए, सबसे पहला मुद्दा है लंबित निर्णय को लेकर। कानूनों और महत्वपूर्ण नियुक्तियों पर सहमति में देरी से संवैधानिक गतिरोध उत्पन्न होता है तथा संसदीय लोकतांत्रिक प्रक्रिया बाधित होती है। दूसरा है राजनीतिक हस्तक्षेप। राज्यपाल केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में कार्य करता है। ऐसे उदाहरण देखे गए हैं जिनमें राज्यपाल पर राजनीतिक पक्षपात का आरोप लगा है। विशेष रूप से सरकार के गठन और विवेकाधीन शक्तियों के उपयोग के मामलों में राज्यपाल के निर्णय संदेहास्पद हो जाते हैं। तीसरा है प्रशासनिक अकुशलता। विशेष रूप से जहां राजनीतिक मतभेद हो वहां राज्यपाल और राज्य सरकार के बीच टकराव कभी-कभी प्रशासनिक निर्णयों और नियुक्तियों में गतिरोध के कारण बन जाता है। नेक्स्ट है न्यायपालिका पर बोझ। राज्यपाल द्वारा विवेकाधीन शक्तियों के उपयोग या उनके कार्यों से उत्पन्न होने वाले विवाद नियमित रूप से कानूनी चुनौतियों और व्याख्याओं को उत्पन्न करते हैं। इससे पहले से ही अत्यधिक बोझ से दबी न्यायपालिका पर कार्यभार और बढ़ जाता है। चलिए अभी बात करते हैं आगे की राह को लेकर अलग-अलग आयोगों की क्या सब सिफारिशें इसे लेकर आई हैं। सबसे पहले है सरकारिया आयोग। सरकारिया आयोग केवल असंवैधानिकता जैसे दुर्लभ मामलों के तहत ही राज्यपाल को अपनी विवेकाधीन शक्ति के अंतर्गत विधेयकों को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रखना चाहिए। ऐसे असाधारण मामलों को छोड़कर राज्यपाल को अनुच्छेद 200 के तहत अपने कार्यों का निर्वहन मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार करना चाहिए। राज्यपाल के रूप में नियुक्त व्यक्ति संबंधित राज्य के बाहर का व्यक्ति होना चाहिए और जीवन के कुछ क्षेत्रों में प्रतिष्ठित व्यक्तित्व होना चाहिए। इसके अलावा राज्यपाल को राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में कार्य नहीं करना चाहिए। उसे केवल इस आधार पर पद से नहीं हटाया जाना चाहिए कि केंद्र की नई सरकार अपनी पसंद का राज्यपाल नियुक्त करना चाहती है। तो ये है आपकी सरकारिया आयोग की सिफारिशें। दूसरा है आपके सामने पुंछी आयोग। तो पुंछी आयोग की क्या सब सिफारिशें हैं, चलिए देखते हैं। राज्यपाल को उसकी सहमति के लिए उसके समक्ष प्रस्तुत विधेयक के संबंध में छह महीने की अवधि के भीतर निर्णय लेना चाहिए। राज्यपालों से यह अपेक्षा की जाती है कि वे स्वतंत्र रहें और किसी भी राजनीतिक विचार से तटस्थ होकर कार्य करें। राज्यपाल का कार्यकाल पांच वर्ष के लिए सुनिश्चित होना चाहिए। साथ ही उसे राज्य विधानमंडल द्वारा पारित संकल्प के माध्यम से ही हटाया जाना चाहिए। तीसरा है आपका वेंकट चेलैया आयोग। इसने कहा था कि राज्यपाल को राज्य के दैनिक प्रशासन में मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी आपकी राज्यपाल के बारे में एक डिटेल डिस्कशन।
देखिए, लास्ट Class में हमने डिस्कस किया था चुनावी फंडिंग, इलेक्टोरल फंडिंग क्या होती है और ये आपका न्यूज़ में क्यों है। चुनावी साक्षरता, इलेक्टोरल लिटरेसी क्यों ज़रूरी है और ये आपका क्यों न्यूज़ में है। तीसरा, राज्यपाल की भूमिका, रोल ऑफ गवर्नर को भी हमने समझा था और गवर्नर आपका न्यूज़ में क्यों है, ये विवाद का विषय कैसे है, इसे हमने लास्ट Class में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था। आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं स्पेशल एंड लोकल लॉज, विशेष और स्थानीय कानून क्या होते हैं, सूचना का अधिकार की हम बात करेंगे, राइट टू इंफॉर्मेशन, ये आपका न्यूज़ में क्यों है। इसके अलावा विशेष श्रेणी का दर्जा क्या होता है और ये आपका न्यूज़ में क्यों बना हुआ है। इसके अलावा Polity and Governance से रिलेटेड कुछ न्यूज़ इन शॉर्ट्स की भी हम बात करेंगे जो आपका शॉर्ट न्यूज़ चर्चा में रहा है। तो इसमें है आपके सामने आईना, आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज, ये आपका क्या है, आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित विधेयकों पर रिपोर्ट को की हम बात करने वाले हैं। इसके अलावा सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान, इसे हम देखेंगे। Enabling communication on real time environment की हम बात करेंगे, ये आपका क्या है, एनकोर। इसके अलावा फिल्म पायरेसी को रोकना, पायरेसी क्या होता है और फिल्म पायरेसी क्या है, इसे भी हम यहाँ पर समझने वाले हैं। तो आज आपका Polity and Governance का करंट अफेयर यहाँ पर Complete हो जाएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की Class. देखिए, सबसे पहली न्यूज़ है आपके सामने विशेष और स्थानीय कानून, स्पेशल एंड लोकल लॉज, ये आपका न्यूज़ में क्यों है, चलिए इसे समझते हैं। देखिए, हाल ही में आपराधिक कानूनों पर पेश किए गए विधेयकों ने विशेष और स्थानीय कानूनों को वर्तमान में चल रही सुधार प्रक्रिया से दूर बनाए रखा है। आपको पता है अभी काफ़ी सारे लॉज आपके पार्लियामेंट से पास हुए हैं, तो उन्हीं के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। आप देख सकते हैं इसमें कहा गया है कि आपराधिक कानूनों पर पेश किए गए विधेयकों ने विशेष और स्थानीय कानूनों को वर्तमान में चल रही सुधार प्रक्रिया से दूर बनाए रखा है। अभी हम समझेंगे विशेष और स्थानीय कानून क्या होते हैं। देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पर समझिए कि विशेष और स्थानीय कानून क्या होते हैं। देखिए, विशेष कानून, स्पेशल लॉ, एक ऐसा कानून होता है जो किसी विशेष मुद्दे से निपटने हेतु किन्हीं विशिष्ट विषयों पर लागू होता है। उदाहरण के लिए आपके सामने यूएपीए, यूएपीए के बारे में आपने सुना होगा, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम 1967, तो ये आपका विशेष कानून एक स्पेशल लॉ का एग्जाम्पल है। स्थानीय कानून, लोकल लॉ क्या होते हैं? देखिए, स्थानीय कानून वह कानून होता है जो भारत के किसी विशेष भूभाग पर लागू होता है। उदाहरण के लिए एम सी ओ सी ए, उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं महाराष्ट्र संगठित अपराध नियंत्रण अधिनियम 1999, तो ये आपका यहाँ पर एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर आपने देखा स्पेशल लॉ क्या होता है और लोकल लॉ क्या होता है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए, संघीय अपराधों को मुख्य रूप से भारतीय दंड संहिता आई I P C या विशेष और स्थानीय कानून के अंतर्गत आने वाले अपराधों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। संज्ञेय अपराध को उस अपराध के रूप में परिभाषित किया गया है जिसकी पुलिस स्टेशन का प्रभारी अधिकारी मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना जांच कर सकता है और बिना वारंट के गिरफ्तारी भी कर सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपने समझा संज्ञेय अपराध। संज्ञेय अपराध क्या होता है? संज्ञेय अपराध उस अपराध के रूप में यहाँ पर इसे परिभाषित किया गया है जिसकी पुलिस स्टेशन का प्रभारी अधिकारी मजिस्ट्रेट के आदेश के बिना जांच कर सकता है और बिना वारंट के गिरफ्तारी भी कर सकता है। तो चलिए अभी बात करते हैं विशेष और स्थानीय कानूनों का महत्व क्या होता है। सबसे पहला, दर्ज मामलों की अधिक संख्या। देखिए, क्राइम इन इंडिया स्टैटिस्टिक्स 2021 के आंकड़ों के अनुसार 2021 में भारत में दर्ज सभी संज्ञेय अपराधों में से लगभग 39.9% अपराध special law and local laws के तहत दर्ज किए गए थे। दूसरा, कानून लागू करने में दक्षता। विशेष कानून कानून लागू करने वाली एजेंसियों को विशेष प्रकार की आपराधिक गतिविधियों पर ध्यान केंद्रित करने में सक्षम बनाते हैं। यह उन्हें अधिक प्रभावी और विशिष्ट जांच करने एवं अभियोजन में सक्षम बनाता है। उदाहरण के लिए narcotics drugs and psychotropic subsets, substance act 1985। Next है आपका सुभेद समूहों की सुरक्षा। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं विशेष और स्थानीय कानूनों का महत्व क्या है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट हमने देखा कि दर्ज मामलों की अधिक संख्या होती है, इसीलिए इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। दूसरा, कानून लागू करने में दक्षता हासिल होती है। तीसरा, सुभेद समूहों की रक्षा भी इसके द्वारा संभव हो पाती है। कैसे, देखिए, बच्चों, महिलाओं और वंचित समुदायों जैसे विशिष्ट सुभेद समूहों की सुरक्षा के लिए कुछ विशेष कानून बनाए गए हैं। उदाहरण के लिए लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम, पॉक्सो के बारे में आपने सुना होगा 2012। नेक्स्ट पॉइंट है तकनीकी प्रगति। विशेष कानून तकनीकी प्रगति से उत्पन्न होने वाले अपराधों जैसे साइबर अपराध से निपट सकते हैं। उदाहरण के लिए सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। तो यहाँ पर हमने बात की विशेष और स्थानीय कानूनों का महत्व क्या होता है। तो चार पॉइंट हमने यहाँ पर देखे। दर्ज मामलों की अधिक संख्या होती है, इसीलिए इनका महत्व बढ़ जाता है। दूसरा हमने देखा कानून लागू करने में दक्षता हासिल होती है। तीसरा हमने देखा सुभेद समूहों की सुरक्षा संभव हो पाती है। चौथा हमने देखा तकनीकी प्रगति, तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी का भी यूज किया जाता है। और विशेष कानून तकनीकी प्रगति से उत्पन्न होने वाले अपराध जैसे साइबर अपराध से भी निपट सकते हैं, जो आपके विशेष कानून होते हैं, स्पेशल लॉज होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने बात की। अभी बात करते हैं special law and local law में सुधार की आवश्यकता क्यों है। यहाँ पर सुधार की आवश्यकता क्यों है, अभी हम इसे समझेंगे। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है अस्पष्ट परिभाषाएँ। जैसा कि अभी आपने देखा, मकोका, यूएपीए आदि में अपराधों व शब्दों की अस्पष्ट और अनिश्चित परिभाषाएँ दी गई हैं, जैसे आतंकवादी कृत्य, गैर कानूनी गतिविधियाँ, संगठित अपराध, संगठित अपराध सिंडिकेट आदि। तो इन सभी की यहाँ पर अस्पष्ट परिभाषाएँ दी गई हैं, इसीलिए इनमें सुधार की आवश्यकता है। चलिए देखते हैं अभी दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इनमें सुधार की आवश्यकता क्यों है? तो इसलिए भी है, कानून लागू करने में दुविधा होती है। उदाहरण के लिए नाबालिगों के बीच सहमति से स्थापित लैंगिक संबंधों को पॉक्सो अधिनियम 2012 के तहत दंडनीय बना दिया गया है, इस कारण इस अधिनियम की आलोचना की जा रही है। तीसरा, स्पष्टता का मुद्दा भी यहाँ पर बना हुआ है। कानून के तहत आने वाले मामलों, मामलों के वर्गीकरण के संबंध में चिंताएँ प्रकट की गई हैं, जैसे कई आपराधिक, कई सारे आपराधिक या दीवानी मामलों का स्पष्ट वर्गीकरण यहाँ पर नहीं किया गया है। चौथा, कानून की उचित प्रक्रिया का कमजोर होना। सार्वभौमिक रूप से स्वीकृत विधि की सम्यक प्रक्रिया के मूल्यों को निरंतर कमजोर किया जा रहा है। उदाहरण के लिए यूएपीए के तहत तलाशी लेने एवं जब्त करने की शक्तियों में वृद्धि होना, मकोका का तहत पुलिस अधिकारियों द्वारा पूछताछ के दौरान दर्ज की गई आपराधिक स्वीकृतियों को अदालत में स्वीकार किया जाना। तो कानून की उचित प्रक्रिया का कमजोर होना भी यहाँ पर दिख रहा है। इसके अलावा कठोर प्रावधान, यूएपीए की धारा तैंतालीस डी फाइव और narcotics drugs and psychotropic substance act की धारा 37 के तहत ऐसे प्रावधान किए गए हैं जिसमें जमानत लेना लगभग असंभव हो जाता है। तो यहाँ पर हमने देखा special laws and local laws में सुधार की आवश्यकता क्यों है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे पॉइंट्स हमने देखे, यहाँ पर काफ़ी सारे शब्द ऐसे हैं जिनकी अस्पष्ट परिभाषाएँ दी गई हैं। दूसरा, कानून लागू करने में दुविधा हो रही है। तीसरा, स्पष्टता का मुद्दा यहाँ पर बना हुआ है। चौथा, कानून की उचित प्रक्रिया को यह कमजोर कर रहे हैं। पांचवा, कठोर प्रावधान यहाँ पर कभी-कभी देखने को मिल जाता है, इसीलिए इनमें सुधारों की आवश्यकता महसूस की जा रही है। चलिए अभी बात करते हैं आगे की राह क्या हो सकती है, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, किस चीज पर अभी हमें ध्यान देना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट है पृथक अध्याय और प्रक्रिया। देखिए, सभी स्पेशल लॉज और लोकल लॉज जो किसी आचरण या व्यवहार को अपराध मानते हैं या उसे आपराधिक बनाने का प्रयास करते हैं, उस आचरण या व्यवहार को दंड संहिता के व्यापक ढांचे के भीतर एक पृथक अध्याय और प्रक्रिया के रूप में शामिल किया जाना चाहिए। तो उन सभी का एक पृथक अध्याय और प्रक्रिया बनानी चाहिए। दूसरा, विधि की सम्यक प्रक्रिया की रक्षा की जानी चाहिए। सार्वभौमिक रूप से स्वीकृत विधि की सम्यक प्रक्रिया के मूल्यों के कार्यान्वयन को मजबूत किया जाना चाहिए। इसके लिए कानूनी पेशेवरों और कानून लागू करने वाली एजेंसियों के लिए नियमित प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए। तीसरा, वर्गीकरण की स्पष्टता बढ़ाना।
फौजदारी और दीवानी अपराधों के वर्गीकरण पर स्पष्टता प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश या संशोधन प्रस्तुत किए जाने चाहिए। चौथा, उभरते अपराध और खतरे। साइबर अपराध और आतंकवाद जैसे नए प्रकार के अपराध निरंतर उभर रहे हैं। इन उभरते खतरों से प्रभावी तरीके से निपटने के लिए कानूनी प्रणालियों को आवश्यक उपकरणों से सुसज्जित करने हेतु सुधारों की आवश्यकता है। तो ये आगे की राह है, ये सॉल्यूशन है जो जिन पर हमें आगे ध्यान देना है। चलिए अभी बात करते हैं दूसरी न्यूज़ की। दूसरी न्यूज़ है आपके सामने सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन। तो अभी हम राइट टू इंफॉर्मेशन को काफ़ी डिटेल में यहाँ पर समझने वाले हैं, आपको इसे अच्छे से समझना है। आपने काफ़ी बार इसे न्यूज़ में सुना होगा। देखिए तो ये न्यूज़ में क्यों बना हुआ है, चलिए सबसे पहले ये देखते हैं। तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को क्रमशः केंद्रीय सूचना आयोग तथा राज्य सूचना आयोग में रिक्तियों को भरने का निर्देश दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा केंद्र और राज्य सरकारों को केंद्रीय सूचना आयोग और राज्य सूचना आयोग में रिक्तियों को भरने का निर्देश दिया गया है। इसीलिए आपका राइट टू इंफॉर्मेशन न्यूज में है। चलिए अभी बात करते हैं इससे जुड़े हुए कुछ यहाँ पर अन्य संबंधित तथ्यों की। देखिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इन रिक्तियों को न भरने से सूचना का अधिकार राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 एक डेड लेटर हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम 2005 को एक डेड लेटर कहा गया है। क्यों? अगर इन रिक्तियों को नहीं भरा जाता है। इसके अलावा अंजलि भारद्वाज एवं अन्य बनाम भारत संघवाद 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय में केंद्रीय सूचना आयोग और राज्य सूचना आयोगों में रिक्तियों को जल्द से जल्द भरने का निर्देश दिया था। हालाँकि केंद्र और राज्यों ने अभी तक कोर्ट के निर्देश का पालन नहीं किया है। इन रिक्तियों से बड़ी संख्या में मामले लंबित हो गए हैं और अपीलों और शिकायतों के निपटान में अत्यधिक देरी हो रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि इन पर अभी रिक्तियां बनी हुई हैं जिसके कारण बड़ी संख्या में मामले यहाँ पर लंबित हो गए हैं और अपील और शिकायतों के निपटान में भी अत्यधिक देरी हो रही है। तो ये था आपका यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से रिलेटेड आपके कुछ यहाँ पर तथ्य दिए गए थे। चलिए अभी बात करते हैं केंद्रीय सूचना आयोग और सूचना का अधिकार अधिनियम 2019 के बारे में। देखिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं केंद्रीय सूचना आयोग एक सांविधिक निकाय है। इसका गठन 2005 में आरटीआई अधिनियम 2005 के तहत किया गया था। आयोग के क्षेत्राधिकार में सभी केंद्रीय लोक प्राधिकारी आते हैं। आरटीआई संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार केंद्र सरकार नियम बनाकर केंद्र व राज्य दोनों स्तरों पर मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य सूचना आयुक्तों के कार्यकाल की अवधि एवं वेतन निर्धारित कर सकती है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2019 के तहत अधिसूचित किया गया था कि सीआईसी और आईसी तीन वर्ष की अवधि के लिए पद पर बने रहेंगे।
इससे पहले 2005 के अधिनियम में उनके लिए 5 वर्ष का निश्चित कार्यकाल या 65 वर्ष की सेवानिवृत्ति की आयु जो भी पहले हो का प्रावधान किया गया था। संशोधन यह सुनिश्चित करने के लिए किया गया था कि आईसी पद से हटने के भय के बिना प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी, अधिकारियों के प्रति भी अपनी शक्तियों का उपयोग कर सके। तो ये आपका केंद्रीय सूचना आयोग है और सूचना का अधिकार अधिनियम 2019। चलिए अभी सूचना के अधिकार राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के बारे में यहाँ पर समझते हैं। देखिए, राइट टू इंफॉर्मेशन का तात्पर्य है कि कोई भी भारतीय नागरिक, कोई भी भारतीय नागरिक राज्य या केंद्र सरकार के कार्यालयों और विभागों से कोई भी सूचना प्राप्त करने का अनुरोध कर सकता है। 1986 में सुप्रीम कोर्ट ने श्री कुलवाल बनाम जयपुर नगर निगम वाद में यह निर्देश दिया था कि संविधान के आर्टिकल 19 के तहत प्रदान की गई वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का तात्पर्य राइट टू इंफॉर्मेशन से है। ऐसा इसलिए क्योंकि सूचना के बिना नागरिक अपनी वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का पूरी तरह से उपयोग नहीं कर सकते हैं। राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम 2005 ने सूचना की स्वतंत्रता अधिनियम 2002 का स्थान लिया था, तो आप देख सकते हैं। इसके अलावा कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम को लागू करने के लिए उत्तरदायी नोडल एजेंसी है। यह कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। तो ये आपका यहाँ पर राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है, आपको इसी के बारे में पता होना चाहिए। चलिए अभी राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम 2005 के मुख्य प्रावधानों पर एक नजर लगाते हैं। देखिए, सबसे पहले धारा दो एच, यह आपके लोक प्राधिकारी, यहाँ पर देखिए लोक प्राधिकारी पब्लिक अथॉरिटी का तात्पर्य है किसी ऐसे प्राधिकरण या निकाय या स्वायत्त शासी संस्था से है जिसे संविधान द्वारा या उसके अधीन स्थापित किया गया हो, संसद या राज्य विधानमंडल द्वारा बनाए गए किसी अन्य कानून द्वारा स्थापित किया गया हो, सरकार द्वारा जारी अधिसूचना या आदेश के जरिए स्थापित या गठित किया गया हो। इसमें निम्नलिखित शामिल हैं। सबसे पहला, ऐसी संस्था जो सरकार के स्वामित्व में या नियंत्रण में है या जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सरकार से वित्त पोषित है। दूसरा, ऐसे गैर सरकारी संगठन जो सरकार द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध कराए गए फंड से वित्त पोषित हो। इसके अलावा तो यहाँ पर हमने धारा दो एच को समझा। इस देखिए नेक्स्ट है धारा फोर वन बी, इसके तहत ऐसी सूचनाओं की सूची प्रदान की गई है जिसका लोक प्राधिकारियों द्वारा स्वतः संज्ञान या अग्र सक्रिय आधार पर प्रकटीकरण किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपकी धारा छह एक, कोई व्यक्ति जो इस अधिनियम के तहत कोई सूचना प्राप्त करना चाहता है उसे केंद्रीय लोक सूचना अधिकारी या राज्य लोक सूचना अधिकारी को लिखित रूप में या इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से अनुरोध करना होता है। धारा सात कहती है इसके तहत पीआईओज द्वारा सूचना प्रदान करने के लिए अधिकतम समय सीमा तय की गई है। धारा आठ कहती है इसके तहत कुछ मामलों में सूचना के प्रकटीकरण से छूट प्रदान की गई है। तो ये है आपका राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005।
देखिए, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 के तहत सूचना प्रदान करने से कुछ छूटे, कुछ अपवाद भी हैं। चलिए इन्हें देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने डीओपीटी के माध्यम से आरटीआई अधिनियम 2005 की धारा 24(2 के तहत एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के तहत भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल को आरटीआई अधिनियम के दायरे से छूट प्रदान की गई है। इसके द्वारा सीईआरटी इन को आरटीआई अधिनियम की दूसरी अनुसूची में शामिल किया गया है। आरटीआई अधिनियम की धारा 24 में यह प्रावधान किया गया है कि आरटीआई कानून दूसरी अनुसूची में शामिल किए गए आसूचना, इंटेलिजेंस और सुरक्षा संगठनों पर लागू भी नहीं होगा। तो आपको यहाँ पर इन अपवादों को याद रखना है कि किन्हें आरटीआई अधिनियम से छूट प्रदान की गई है। हालांकि भ्रष्टाचार और मानवाधिकार उल्लंघन के आरोपों से संबंधित सूचना को इस उप, इस उपधारा के तहत छूट नहीं दी जाएगी। चलिए अभी बात करते हैं आरटीआई के कार्यान्वयन से जुड़ी चिंताओं को लेकर। इसके सामने क्या चैलेंज है, क्या चिंताएं हैं। सबसे पहला, रिकॉर्ड का खराब रखरखाव। देखिए, आरटीआई आवेदकों को कई कारणों से सूचना देने से इनकार कर दिया जाता है, जैसे कि रिकॉर्ड की कमी, रिकॉर्ड उचित प्रारूप में नहीं है या गुम हो गए हैं आदि। विशेषकर उन मामलों में सूचना देने से इनकार कर दिया जाता है जब इमारतों, भूस्वामित्व और अधिकारियों के स्थानांतरण पर सूचना मांगी गई हो। दूसरा, अवसंरचना और कर्मचारियों की कमी भी एक समस्या है। कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स स्टडी के अनुसार 2012-13 और 2018-19 के बीच आरटीआई याचिकाओं की कुल संख्या में तिरासी प्रतिशत की वृद्धि हुई है। हालांकि उन्हें संभालने के लिए निर्धारित सीपीआईओज की संख्या में केवल तेरह प्रतिशत की ही बढ़ोतरी हुई है। यह बढ़ते आरटीआई आवेदनों को संभालने हेतु कर्मचारियों की कमी को उजागर करता है। इसके अलावा मणिपुर, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, बिहार और पंजाब में सूचना आयुक्तों के बिना काम कर रहे हैं। तीसरा है अत्यधिक विलंब और देरी। देश के कई आयोगों में अपील और शिकायतों के कारण मामलों के निपटान में अत्यधिक देरी हुई है। इसमें आरटीआई कानून निष्प्रभावी हो गया है। सतर्क नागरिक संगठन के एक अध्ययन के अनुसार जून 2022 तक लगभग 3.14 लाख अपीलें और शिकायतें लंबित थी। इसके अलावा धमकी और हिंसा। पिछले 15 वर्षों में आरटीआई आवेदन दायर करने वाले 80 से अधिक लोगों की हत्या कर दी गई है, जबकि 175 अन्य लोगों पर हमला किया गया है। इसके अतिरिक्त कई आवेदकों को उत्पीड़ित किए जाने की सूचनाएं भी दर्ज की गई हैं। इसके अलावा जागरूकता में कमी भी देखी जाती है। आरटीआई अधिनियम के लागू होने के बाद से ही इस अधिनियम के तहत अपने अधिकारों के बारे में जनता के बीच जागरूकता की कमी रही है। इस कारण से विशेष रूप से ग्रामीण भारत में इस कानून का कम उपयोग हो रहा है। तो ये हैं आरटीआई के कार्यान्वयन से जुड़ी चिंताएं या समस्याएं। चलिए इसके अलावा देखिए कुछ पॉइंट और भी यहाँ पर आपका दिया गया है। नहीं, यहाँ पर देखिए आगे की राह की हम बात करेंगे, सॉल्यूशन क्या हो सकता है।
तो सॉल्यूशन ये हो सकता है, सबसे पहले रिक्तियों को भरना, जो कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी आया है केंद्र सरकार और राज्य सरकार को। तो रिक्तियों को भरना, लंबित मामलों का शीघ्रता से निपटान करने तथा बढ़े हुए कार्यभार को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए सीआईसी और आईसी की संख्या में वृद्धि करनी चाहिए। इसके अलावा 2019 में दिए गए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार रिक्त पदों को तीन माह के भीतर भरा जाना चाहिए। तो रिक्तियों को भरना पहला उपाय होगा। दूसरा, जागरूकता। नागरिकों को उनके अधिकारों, आवेदन करने के तरीके और पारदर्शिता एवं जवाबदेही के लाभों के बारे में शिक्षित करने के लिए व्यापक जागरूकता अभियान चलाया जाना चाहिए। इसके साथ ही इसे स्कूल और कॉलेज पाठ्यक्रम का हिस्सा भी बनाया जाना चाहिए। तीसरा है सुरक्षा। लोकहित में सूचना का प्रकटीकरण करने वाले व्हिसल ब्लोअर की सुरक्षा हेतु कानूनी प्रावधानों को मजबूत करना चाहिए। साथ ही सूचना प्रदान करने वालों के लिए एक सुरक्षित परिवेश का निर्माण करना आरटीआई अधिनियम की सफलता के लिए आवश्यक है। चौथा है प्रशिक्षण। सरकारी अधिकारियों को आरटीआई अधिनियम के प्रावधानों से अवगत कराने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए। पीआईओज के लिए क्षमता निर्माण कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए ताकि उन्हें आरटीआई अधिनियम और इसके कार्यान्वयन पर अपडेटेड जानकारी प्रदान की जा सके। नेक्स्ट है अग्र सक्रिय प्रकटीकरण, प्रोएक्टिव डिस्क्लोजर। लोक प्राधिकारियों को औपचारिक आरटीआई अनुरोधों के बिना सक्रिय रूप से सूचना का प्रकटीकरण करना चाहिए। इससे आरटीआई आवेदनों का बोझ कम हो सकता है और शासन संरचना में पारदर्शिता बढ़ सकती है। तो फ्रेंड्स, ये था आपका आरटीआई अधिनियम, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, जिसे हमने यहाँ पर काफी अच्छे से समझा है। अभी नेक्स्ट आपका टॉपिक है विशेष श्रेणी का दर्जा, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपने अक्सर इसे न्यूज़ में सुना होगा। काफ़ी सारे राज्य हैं जो स्पेशल, स्पेशल स्टेटस की मांग करते हैं, विशेष श्रेणी के दर्जे की मांग करते हैं। चलिए सबसे पहले समझते हैं यहाँ पर विशेष श्रेणी का दर्जा ये आपका न्यूज़ में क्यों है। तो आप देख सकते हैं हाल ही में बिहार मंत्रिमंडल ने राज्य को विशेष श्रेणी का दर्जा देने हेतु एक संकल्प रेजोल्यूशन पारित किया है। इस संकल्प में केंद्र सरकार से अनुरोध किया गया है कि वह बिहार को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस का दर्जा देने पर विचार करे। तो अभी आपको बताया कि काफी सारे राज्य हैं जो टाइम टू टाइम समय समय पर विशेष श्रेणी के दर्जे की मांग करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार, बिहार राज्य के द्वारा केंद्र सरकार से विशेष श्रेणी का दर्जा देने की मांग यहाँ पर की गई है। देखिए, निम्नलिखित के आधार पर बिहार के लिए स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की मांग की जा रही है। तो बिहार सरकार के द्वारा क्या आधार दिए जा रहे हैं, चलिए इन्हें देखते हैं। सबसे पहला, बिहार सरकार के द्वारा कहा जा रहा है कि राज्य में गरीबी और पिछड़ापन, प्राकृतिक संसाधनों की कमी, राज्य का उत्तरी क्षेत्र नियमित रूप से बाढ़ से प्रभावित होता है, जबकि दक्षिणी भाग में गंभीर सूखा पड़ता है।
इसके अलावा राज्य के विभाजन के कारण ज्यादातर उद्योग झारखंड के हिस्से में चले गए थे। इससे राज्य में रोजगार और निवेश के अवसरों में अत्यधिक कमी आई है। बिहार के अलावा ओडिशा और आंध्र प्रदेश भी स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की मांग कर रहे हैं। देखिए, आपने यहाँ पर देखा कि बिहार के द्वारा स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की मांग क्यों की जा रही है या किन आधार पर की जा रही है, तो यहाँ पर आपने काफी सारे आधारों को देखा। इसके अलावा हमने देखा कि बिहार के अलावा और कौन से राज्य हैं जिनके द्वारा स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की मांग यानी विशेष श्रेणी के दर्जे की मांग की जा रही है, तो ये हैं आपके ओडिशा और आंध्र प्रदेश। इनके द्वारा भी विशेष श्रेणी के राज्य के दर्जे की मांग की जा रही है। चलिए अभी समझते हैं स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के बारे में। आखिर स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की मांग ये राज्य क्यों कर रहे हैं, ये क्या होता है, इसका क्या तात्पर्य है। देखिए, गौरतलब है कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस केंद्र सरकार द्वारा राज्यों हेतु किए जाने वाला एक तरह का वर्गीकरण है। यह दर्जा उन राज्यों को उनके विकास में सहायता के लिए दिया जाता है जो किसी तरह के भौगोलिक और सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन का सामना कर रहे होते हैं। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की शुरुआत 1969 में पांचवें वित्त आयोग की सिफारिश पर की गई थी। इसका उद्देश्य विशेष विकास बोर्डों का गठन करके और स्थानीय लोगों को राज्य की सरकारी नौकरियों, शैक्षणिक संस्थानों आदि में आरक्षण प्रदान करके कुछ पिछड़े राज्यों को लाभान्वित करना था। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों को गाडगिल मुखर्जी फार्मूले के आधार पर अनुदान प्राप्त होता था। केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय विकास परिषद की सिफारिशों के आधार पर कुछ निर्धारित मानदंडों को पूरा करने वाले राज्यों को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान किया गया था। 1969 में तीन राज्यों को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान किया गया था। इनमें जम्मू और कश्मीर पहला, असम और नागालैंड शामिल थे। तो आप देख सकते हैं इन तीनों को सबसे पहले दिया गया था। सबसे पहले जम्मू और कश्मीर को स्पेशल कैटेगरी का स्टेटस दिया गया था। वर्तमान में 11 राज्यों को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दर्जा दिया गया है और ये राज्य हैं आपके असम, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, उत्तराखंड और तेलंगाना। भारत के संविधान में कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। आप देख सकते हैं ये आर्टिकल्स आपके कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान करते हैं। ज्ञातव्य है कि संविधान किसी भी राज्य को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्य के रूप में वर्गीकृत नहीं करता है। देखिए, चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के अनुसार अब किसी भी राज्य को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान नहीं किया जाना चाहिए। इसके बाद से किसी भी नए राज्य को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस नहीं दिया गया है। तो ये सिफारिश चौदहवें वित्त आयोग के द्वारा की गई थी कि अब किसी भी राज्य को स्पेशल कैटेगरी का दर्जा नहीं दिया जाएगा। चलिए अभी बात करते हैं विशेष श्रेणी के राज्य के दर्जे से संबंधित लाभ क्या होते हैं, इसके आखिर लाभ क्यों हैं, क्या हैं जो इतने राज्य इसकी मांग कर रहे हैं। सबसे पहला लाभ होता है केंद्रीय सहायता। देखिए, केंद्रीय सहायता इसके द्वारा प्राप्त होती है, वित्त पोषण किया जाता है राज्यों का, खर्च नहीं किए गए फंड की निरंतरता और प्रोत्साहन। चलिए इनको एक एक करके समझते हैं। देखिए, सबसे पहले है केंद्रीय सहायता। अतीत में गाडगिल मुखर्जी फार्मूले के तहत निर्धारित कुल केंद्रीय सहायता का लगभग 30% भाग स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों को मिलता था। हालांकि चौदहवें और पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के बाद इस आवंटन को केंद्र के विभाजनीय करों के साथ एकीकृत कर दिया गया है। साथ ही इसका विस्तार सभी राज्यों के लिए कर दिया गया है। चौदहवें वित्त आयोग ने केंद्र के विभाजन करी विभाजनीय करों में राज्यों की हिस्सेदारी को बढ़ाकर 42% करने की सिफारिश की थी। हालांकि पंद्रहवें वित्त आयोग ने इसे 1% घटाकर 41% करने की सिफारिश की थी। दूसरा, वित्त पोषण। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों के मामले में केंद्र प्रायोजित योजनाओं के वित्त पोषण के लिए केंद्र और राज्य सरकारों को क्रमशः नब्बे अनुपात दस के अनुपात में वित्त प्रदान करना होता है। सामान्य श्रेणी के राज्यों में राज्यों के मामले में यह अनुपात साठ अनुपात चालीस या अस्सी अनुपात बीस का होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस अनुपात में अंतर। जिन्हें स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान किया जाएगा वहां पर इस वित्त पोषण के लिए अनुपात नब्बे अनुपात दस का होगा और सामान्य श्रेणी के राज्यों के लिए यह साठ अनुपात चालीस या अस्सी अनुपा-, अनुपात बीस का हो सकता है। तीसरा है खर्च नहीं किए गए फंड की निरंतरता। देखिए, खर्च न किए गए धन के मामले में स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्य आगामी वित्त वर्षों में इसे खर्च कर सकते हैं। इसका अर्थ है कि उन्हें यह राशि केंद्र को वापस करने की आवश्यकता नहीं होती है। चौथा है प्रोत्साहन। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों को नए उद्योग स्थापित करने और निवेश आकर्षित करने के लिए उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, आयकर और कॉरपोरेट कर पर भी महत्वपूर्ण रियायत मिलती है। इसके अलावा स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों का ऋण स्वैपिंग और ऋण राहत योजनाओं का लाभ भी प्रदान किया जाता है। चलिए अभी बात करते हैं स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के विचार से सम-, जुड़ी हुई चिंताएं कौन-कौन सी हैं, यहाँ पर समस्याएं क्या हैं। सबसे पहली समस्या है मानदंड। देखिए, मानदंड स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानदंडों पर राज्यों के बीच आम सहमति का अभाव है। देखिए, सीमावर्ती व हिमालयी राज्य होने के कारण उत्तराखंड को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान किया गया था। वहीं झारखंड और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों के अधिकांश विकास संबंधी मानदंडों में उत्तराखंड से पिछड़ा होने के बावजूद भी इसे दर्जे से वंचित कर दिया गया था। दूसरा है अंतर्राज्यीय असमानताएं। कुछ राज्यों को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस देने से अंतर्राज्यीय असमानताओं को लेकर चिंताएं पैदा हो सकती हैं। इसके परिणाम स्वरूप असंतुलित आर्थिक और सामाजिक संरचनाएं बन सकती हैं। तीसरा है राजकोषीय अनुशासनहीनता को प्रोत्साहन। देखिए, ऋण स्वैपिंग और ऋण राहत योजनाएं अप्रत्यक्ष रूप से राज्यों को उनकी ऋण भुगतान क्षमता से अधिक खर्च करने के लिए प्रोत्साहित करती है। परिणाम स्वरूप राज्यों की दीर्घकालिक देयताएं सृजित होती हैं। उदाहरण के लिए जम्मू और कश्मीर में जीएसडीपी के प्रतिशत के रूप में बकाया गारंटी 20% और हिमाचल प्रदेश में 10% है।
नेक्स्ट है राजकोषीय बोझ। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस श्रेणी के राज्यों के लिए केंद्र प्रायोजित योजनाओं में आवश्यक धनराशि का 90% भुगतान केंद्र सरकार करती है, जबकि सामान्य श्रेणी के राज्यों के मामलों में यह 60% है। इसके परिणाम स्वरूप केंद्र के संसाधनों पर दबाव और अधिक बढ़ जाता है। तो ये स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के विचार से जुड़ी हुई यहाँ पर चिंताएँ हैं। चलिए इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए या आगे की राह क्या होनी चाहिए, इसे हम यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहला होना चाहिए निर्भरता कम करना। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों की केंद्रीय सहायता पर निर्भरता को कम करने के लिए स्थानीय उद्योगों, अवसंरचना निर्माण तथा अर्थव्यवस्था के विविधीकरण को बढ़ावा देने जैसे कदम उठाए जाने चाहिए। दूसरा है मानदंड। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्रदान करने के लिए अपनाए जाने वाले मानदंडों की समीक्षा की जानी चाहिए। यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि अपनाए जाने वाले मानदंड इन राज्यों के समक्ष आने वाले विशेष तरह की चुनौतियों को दर्शाते हों। साथ ही इसके लिए संबंधित हितधारकों से प्राप्त इनपुट पर विचार करना चाहिए। उदाहरण के लिए स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को संशोधित किया जा सकता है। इसमें राज्य के सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन के साथ साथ कम संसाधन आधार आदि को भी शामिल किया जा सकेगा। इसके अलावा अंतर्राज्यीय सहयोग, चुनौतियों का समाधान करने तथा सहकारी संघवाद को और अधिक मजबूत बनाने के लिए राज्यों के बीच सहयोग एवं ज्ञान साझाकरण को बढ़ावा देने हेतु कदम उठाए जाने चाहिए। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस राज्यों में विकास को बढ़ावा देने के लिए सर्वोत्तम पद्धतियों और अनुभवों का निरंतर आदान प्रदान किया जा सकता है। तो ये था आपका स्पेशल कैटेगरी स्टेटस, विशेष श्रेणी का राज्य को दर्जा देना। देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अलावा कुछ और सुझाव भी यहाँ पर दिए गए हैं। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की समाप्ति के बाद आगे की राह क्या होगी, तो इसमें कोर एवं वैकल्पिक योजनाएँ। दूसरा है धनराशि जारी करने का तरीका सरल और केंद्र देखिए धनराशि जारी करने का तरीका सरल और केंद्र एवं राज्यों में नकदी प्रबंधन की मजबूत नीति के तहत होना चाहिए। संस्थागत व्यवस्था होनी चाहिए, केंद्र शासित प्रदेशों के लिए भी व्यवस्था करनी होगी। देखिए सबसे पहला है कोर एवं वैकल्पिक योजनाएँ। केंद्र प्रायोजित योजनाओं को कोर और वैकल्पिक योजनाओं में विभाजित किया जाना चाहिए। कोर योजनाओं में से सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक समावेशन से जुड़ी योजनाओं को कोर ऑफ द कोर योजनाओं के रूप में वर्गीकृत किया जाना चाहिए। राष्ट्रीय विकास एजेंडा के तहत उपलब्ध धन को इन योजनाओं के लिए प्राथमिकताओं के आधार पर आवंटित किया जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट है कोर एवं वैकल्पिक योजनाओं का वित्त पोषण केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा निम्न अनुपात में किया जाना चाहिए। आठ पूर्वोत्तर, दो हिमालयी, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड व जम्मू कश्मीर के लिए क्रमशः कोर योजनाओं के लिए नब्बे अनुपात दस तथा वैकल्पिक योजनाओं हेतु अस्सी अनुपात बीस का अनुपात होना चाहिए।
अन्य राज्यों के लिए यह अनुपात कोर योजनाओं के लिए साठ अनुपात चालीस और वैकल्पिक योजनाओं के लिए पचास अनुपात पचास होना चाहिए। इसके अलावा धनराशि जारी करने का तरीका सरल और केंद्र एवं राज्यों में नकदी प्रबंधन की मजबूत नीति के तहत होना चाहिए। संस्थागत व्यवस्था, नीति आयोग को सहकारी संघवाद को मजबूत करने का दायित्व सौंपा गया है। इसे समस्या समाधान मोड पर आपसी विचार विमर्श के लिए राज्यों और केंद्र हेतु एक उपयुक्त मंच की तरह कार्य करना चाहिए। नेक्स्ट है केंद्र शासित प्रदेशों के लिए व्यवस्था। गैर योजनागत और गैर विकास उद्देश्यों के लिए केंद्र शासित प्रदेशों को धन का हस्तांतरण गृह मंत्रालय की अनुदान मांगों के तहत किया जाता है। केंद्र सरकार द्वारा सभी केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कोर और वैकल्पिक योजनाओं का 100% वित्त पोषण किया जाना चाहिए। तो ये स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की समाप्ति के बाद कुछ आगे की राह हो सकती है। तो इसे हमने काफी डिटेल में यहाँ पर डिस्कस किया है। दोस्तों इसके बाद होगा आपका न्यूज इन शॉर्ट्स। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं न्यूज़ इन शॉर्ट्स। कुछ शॉर्ट्स न्यूज़ हैं यहाँ पर आपकी जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आ सकते हैं। देखिए न्यूज़ इन शॉर्ट्स में सबसे पहले न्यूज़ होगी आपकी आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज़। तो आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज़ क्या है इसे हम आज की वीडियो में समझेंगे। दूसरा है आपका आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित विधेयकों पर रिपोर्ट। तो reports on bills for criminal laws, इसे हम आज की वीडियो में समझने वाले हैं। तीसरा हम देखेंगे सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान। चौथा enabling communications on real time environment, ये क्या है, एनकोर, एनकोर क्या है, इसे हम आज की वीडियो में समझेंगे। और नेक्स्ट है आपका फिल्म पायरेसी को रोकना। तो फिल्म पायरेसी क्या होती है इसे आपको यहाँ पर समझना है। आपसे कभी-कभी एग्जाम में एक लाइन में पूछ लिया जाता है what is piracy, piracy क्या होता है। तो ये सभी टॉपिक आपका आज की वीडियो में Complete हो जाएंगे, आपको वीडियो को पूरा देखना है। और आज आपका Polity and Governance का करंट अफेयर पूरा एक महीने का नवंबर मंथ का Complete हो जाएगा। Then हम इंटरनेशनल करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। इसके बाद आपका इंटरनेशनल करंट अफेयर की क्लासेस शुरू होंगी। इसे भी हम दो से तीन पार्ट में आपका पूरा काफ़ी अच्छे से कवर करेंगे, इसे भी आपको ज़रूर देखना है। और इसकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी जाएगी, तो आप प्लेलिस्ट को भी जाकर देख सकते हैं, जहां पर आपको शुरू से लेकर आखिर तक सभी वीडियोस मिल जाएंगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए सबसे पहली न्यूज़ है आपके सामने आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज़। तो ये क्या है चलिए इसे समझते हैं। हाल ही में आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज पोर्टल शुरू किया है। तो आपने यहाँ पर देखा ये क्या है, ये आपका एक पोर्टल है जिसे किसने शुरू किया है, इसे आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने शुरू किया है। यह विशेष पोर्टल पांच मुख्य विषय क्षेत्रों में शहरों की स्थिति और प्रगति के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। इन पांच क्षेत्रों को इन्फोग्राफिक में दर्शाया गया है। तो आप देख सकते हैं इस पोर्टल को किस लिए डिजाइन किया गया है, तो इसे इसलिए लॉन्च किया गया है बेसिकली क्योंकि यह विशेष पोर्टल पांच मुख्य विशेष क्षेत्रों में शहरों की स्थिति और प्रगति के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। आपको एक लाइन में याद रखना है, आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज नामक पोर्टल यह आपका शहरों की स्थिति और प्रगति के बारे में जानकारी से रिलेटेड है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आईना डैशबोर्ड ये किस चीज से रिलेटेड है, तो ये आपका शहरों की स्थिति और प्रगति के बारे में जानकारी से रिलेटेड है। बेसिकली शहरों से, शहरों के विकास से रिलेटेड है, ठीक है। और इसमें पांच मुख्य क्षेत्रों में इस चीज को दिखाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इन पांच क्षेत्रों को इन्फोग्राफिक में दर्शाया गया है। देखिए, देश भर के शहरी स्थानीय निकाय नियमित आधार पर स्वेच्छा से इस पोर्टल पर ऑडिट किए गए खातों और स्वयं के द्वारा रिपोर्ट किए गए प्रदर्शन मैट्रिक्स सहित अपना डेटा प्रस्तुत करेंगे। इसके अलावा मंत्रालय डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के माध्यम से डेटा प्रस्तुत करने की प्रक्रिया में, अ, यूएलबीज, अर्बन लोकल बॉडीज राज्यों को सहायता प्रदान करेगा। इसके अलावा डीआईसी, डीआईसी मतलब डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन, तो डीआईसी डिजिटल इंडिया मिशन को आगे बढ़ाने के लिए मंत्रालयों और विभागों को रणनीतिक सहायता प्रदान करता है। चलिए अभी पोर्टल के मुख्य उद्देश्य क्या हैं इसे लेकर बात करते हैं। तो पोर्टल का मुख्य उद्देश्य है सबसे पहला स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना। इस पोर्टल के माध्यम से अर्बन लोकल बॉडीज अब यह देख सकेंगी कि वे अन्य अर्बन लोकल बॉडीज की तुलना में कैसा प्रदर्शन कर रही हैं, तो इसके द्वारा स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा दिया जाएगा। दूसरा, प्रेरणा प्राप्ति। यह पोर्टल अर्बन लोकल बॉडीज को सुधार हेतु उपलब्ध संभावनाओं की पहच करने, पहचान करने के लिए प्रेरित करेगा। तो कहीं ना कहीं ये एक इंस्पिरेशन का काम करेगा, प्रेरणा प्राप्ति का काम करेगा। तीसरा है सीखने का अवसर मिलना। तो अर्बन लोकल बॉडीज को अपने अन्य प्रतिस्पर्धियों के सर्वोत्तम उदाहरणों से सीखने और उन्हें अपने शहरों में लागू करने का अवसर भी इसके द्वारा प्रदान होगा। तो आप यहाँ पर पोर्टल के मुख्य उद्देश्यों को देख सकते हैं। चलिए अभी बात करते हैं पोर्टल की आवश्यकता क्यों है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्थानीय शासन से संबंधित महत्वपूर्ण डेटा एक ही पोर्टल पर उपलब्ध होंगे। इससे नई स्कीम की योजना बनाने और नीतिगत निर्णय लेने में मदद मिलेगी। तो आप देख सकते हैं इस पोर्टल की आवश्यकता क्या थी। तो बेसिकली इसके कारण स्थानीय शासन से संबंधित जो भी आपका महत्वपूर्ण डेटा होगा वो आपका एक ही पोर्टल पर उपलब्ध होगा, जिसके कारण नई स्कीम की योजना बनाने और नीतिगत निर्णय लेने में मदद मिलेगी। इसीलिए इस पोर्टल की आवश्यकता थी। चलिए अभी बात करते हैं अर्बन लोकल बॉडीज के बारे में। तो अर्बन लोकल बॉडीज क्या होती हैं, इनका प्रावधान कब किया गया है संविधान में, इसे हम यहाँ पर समझेंगे। देखिए अगर बात करें संवि-, देखिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अर्बन लोकल बॉडीज संवैधानिक है या असंवैधानिक है। तो अर्बन लोकल बॉडीज ये आपकी संवैधानिक निकाय है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इन्हें चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा यूएलबीज अर्बन लोकल बॉडीज को शासन के तीसरे स्तर के रूप में मान्यता प्रदान की गई थी। इसे आपको याद रखना है। कौन से संविधान संशोधन के द्वारा इन्हें जोड़ा, आ, संविधान में जोड़ा गया था, तो ये था आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे।
है, जिसके द्वारा अर्बन लोकल बॉडीज को शासन के तीसरे स्तर के रूप में मान्यता प्रदान की गई थी। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम ने अर्बन लोकल बॉडीज को जनसंख्या के आकार और क्षेत्र के आधार पर निम्न तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि अर्बन लोकल बॉडीज कितने प्रकार की होती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्हें तीन श्रेणियों में बांटा गया है। सबसे पहला होता है आपका नगर पंचायत, दूसरा होता है नगर परिषद, तीसरा होता है नगर निगम। देखिए नगर पंचायत कहाँ पर होता है ये आपको ध्यान देना है। तो नगर पंचायत आपका रुबर्ण क्षेत्रों के लिए होता है, ये ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों में परिवर्तित होने वाले क्षेत्र हैं। तो नगर पंचायत आपका कहाँ पर होता है? नगर पंचायत ऐसे क्षेत्रों में स्थापित किया जाता है जो ग्रामीण क्षेत्र, जो ग्रामीण से शहरी क्षेत्रों में परिवर्तित हो रहे होते हैं, एक संक्रमण अवस्था में होते हैं। दूसरा है आपका नगर परिषद, म्युनिसिपल काउंसिल। नगर परिषद कहाँ पर होता है? नगर परिषद को छोटे शहरी क्षेत्रों में स्थापित किया जाता है। तो नगर परिषद, म्युनिसिपल काउंसिल्स बेसिकली ये छोटे शहरी क्षेत्रों के लिए होती है। तीसरा है आपका नगर निगम। तो नगर निगम आपका महानगरीय यानी कि बड़े क्षेत्रों के लिए होता है। जो आपके बड़े-बड़े महानगर हैं, बड़े-बड़े शहर हैं, उनके लिए नगर निगम की स्थापना की जाती है। तो इस चीज को यहाँ पर आपको ध्यान देना है। नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम ये अर्बन लोकल बॉडीज के तीन रूप हैं। बात करते हैं इनके कार्यों की। देखिए इनके कार्य क्या हैं। बेसिकली अर्बन लोकल बॉडीज को संविधान की बारहवीं अनुसूची में उल्लिखित अठारह विशेष कार्य सौंपे गए हैं। इस पॉइंट को आपको ध्यान देना है। देखिए अर्बन लोकल बॉडीज आपकी संविधान की कौन सी अनुसूची में, अनुसूची से संबंधित है, तो ये आपकी बारहवीं अनुसूची से संबंधित है, इसे आप याद रखेंगे। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि पंचायती राज संविधान की कौन सी अनुसूची में वर्णित है, ठीक है। तो आप हमें पंचायती राज के बारे में कमेंट, कमेंट सेक्शन में बताएँगे। ये भी बताएँगे कि पंचायती राज व्यवस्था को संविधान के कौन से भाग और कौन से संविधान संशोधन के द्वारा इन्हें जोड़ा गया था। तो इस ये पूरा आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। देखिए तो अर्बन लोकल बॉडीज को संविधान की बारहवीं अनुसूची में अठारह विशेष कार्य सौंपे गए हैं, इसे आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं शहरी स्थानीय निकायों का कार्यकाल क्या होता है, तो इनका कार्यकाल बेसिकली पाँच वर्ष का होता है। कार्यकाल पूरा होने के छह महीने के भीतर पुनः चुनाव कराना आवश्यक होता है। इस अवधि को आपको याद रखना है। कार्यकाल पाँच वर्ष होता है और कार्यकाल पूरा होने के छह महीने के भीतर पुनः चुनाव कराना आवश्यक होता है। तो ये सिक्स मंथ जो टाइम पीरियड यहाँ पर दिया गया है ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं। देखिए कितना अच्छे से हमने अभी इस न्यूज़ को डिस्कस किया है, काफ़ी इसके डायमेंशंस को समझा है। तो ये था आपका आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज़, जो कि एक पोर्टल है जो कि शहरों के विकास से रिलेटेड डेटा प्रदान करेगा। इसके हमने हर डायमेंशन को यहाँ पर काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। चलिए अभी दूसरी न्यूज़ को यहाँ पर देखते हैं। देखिए इसी से रिलेटेड दूसरी न्यूज़ को देखने से पहले कुछ और चीज़ भी यहाँ पर आपको दी गई है।
शहरों के लिए आईना डैशबोर्ड के पांच व्यापक स्तंभ कौन से रखे गए हैं, इन्हें भी आपको एक बार ध्यान देना है और आपको ये याद रखना है कि इसके लिए कितने स्तंभ की बात की गई है, तो पांच व्यापक स्तंभ की बात की गई है आईना डैशबोर्ड के लिए। पांच स्तंभ कौन-कौन से हैं? ये हैं आपके राजनीतिक एवं प्रशासनिक, वित्तीय, योजना निर्माण, नागरिक केंद्रित गवर्नेंस, बुनियादी सेवाओं की आपूर्ति। तो ये पांच व्यापक स्तंभ है जिसे इस, इस आईना डैशबोर्ड के तहत कवर किया जाएगा। चलिए अभी दूसरी न्यूज को यहाँ पर समझते हैं। देखिए, दूसरी न्यूज है आपकी आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित। देखिए, आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित विधेयकों पर रिपोर्ट। चलिए इस रिपोर्ट को समझते हैं, इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है। देखिए, गृह मामलों पर संसदीय स्थायी समिति ने आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित तीन विधेयकों पर रिपोर्ट प्रस्तुत की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी हाल ही में, आ, गृह मामलों पर संसदीय स्थायी समिति, तो कौन सी समिति है? ये संसद की स्थायी समिति है। तो संसदीय स्थायी समिति ने आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित तीन विधेयक, आपको पता होना चाहिए हाल ही में संसद में, आ, अपराध से रिलेटेड तीन विधेयकों पर चर्चा की गई थी, उन्हें पारित किया गया था। तो इसी कारण से गृह मामलों पर संसदीय स्थायी समिति ने आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित तीन विधेयकों पर एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है। देखिए, आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित तीन विधेयक निम्नलिखित है। तो आप देख सकते हैं ये तीन विधेयक यहाँ पर दिए गए हैं। सबसे पहला विधेयक था भारतीय दंड संहिता आईपीसी 1860। भारतीय दंड संहिता 1860 का स्थान लेने वाला भारतीय न्याय संहिता 2023। देखिए, भारतीय दंड संहिता 1860 का स्थान कौन सा विधेयक लेगा? तो ये है आपका भारतीय न्याय संहिता 2023। दूसरा था आपका दंड प्रक्रिया संहिता 1973, इसका स्थान लेगा आपका भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023। तीसरा था आपका भारतीय साक्ष्य अधिनियम उन्नीस अठारह सौ बहत्तर। भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 का स्थान लेने वाला विधेयक है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। तो आप देख सकते हैं इन्हें हाल ही में संसद से तीनों विधेयकों को पारित किया है और बेसिकली ये आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित आपके विधेयक थे। चलिए देखते हैं आगे। देखिए, बाद में इन विधेयकों को आगे की समीक्षा के लिए पार्लियामेंट्री, तो इन्हें पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटीज को भेजा गया था। ये आपकी संसद की स्थायी समिति होती हैं। देखिए, तो आपने यहाँ पर देखा इन तीनों विधेयकों को यहाँ पर पारित किया गया। ये आपराधिक कानून में सुधार से रिलेटेड विधेयक थे और इन तीनों विधेयकों को आगे की समीक्षा के लिए पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी यानी संसदीय स्थायी समिति को भेजा गया था और उसी से रिलेटेड अभी इसकी रिपोर्ट आई है। तो आप देख सकते हैं इन विधेयकों के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। तो इनके उद्देश्य क्या हैं? सबसे पहला, अदालतों में बड़ी संख्या में लंबित मामलों के निपटान में मदद करना। दूसरा, समय पर न्याय सुनिश्चित करना। तीसरा, अप्रासंगिक औपनिवेशिक कानूनों को हटाना। चौथा, न्यायोचित दोष सिद्धि की दरों में वृद्धि करना आदि। तो ये इसके इन विधेयकों के मुख्यतः उद्देश्य थे। विधेयकों पर प्रस्तुत रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं पर यहाँ पर चलिए एक नजर डालते हैं। संसदीय स्थायी समिति के द्वारा इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है। सबसे पहला है, विधेयकों द्वारा किए जाने वाले मुख्य बदलाव यहाँ पर आपको दिए गए हैं और दूसरी तरफ समिति द्वारा की गई मुख्य सिफारिशें दी गई हैं। देखिए, सबसे पहले समझते हैं विधेयकों के द्वारा किए जाने वाले मुख्य बदलाव कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला है, आईपीसी की धारा 377 को हटा दिया गया है। देखिए, हाँ, विधेयकों द्वारा किए जाने वाले मुख्य बदलाव। सबसे पहला, आईपीसी की धारा 377 को हटा दिया गया है। यह धारा प्रकृति के नियम के खिलाफ आपराधिक यौन संबंध से संबंधित है। तो आप देख सकते हैं यह धारा आपकी प्राक-, प्रकृति के खिलाफ, प्रकृति के नियम के खिलाफ आपराधिक यौन संबंध से संबंधित थी, आईपीसी की धारा 377। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं समिति द्वारा की गई मुख्य सिफारिश क्या है। तो समिति के द्वारा कहा गया है आईपीसी की धारा 377 को लैंगिक रूप से तटस्थ बनाकर आंशिक रूप से बरकरार रखा जाना चाहिए। तो समिति के द्वारा यहाँ पर ऐसा कहा गया है। आपने देखा विधेयकों द्वारा यहाँ पर मुख्य बदलाव आपको बताए गए हैं। तो यहाँ पर बताया गया कि इस धारा को हटा दिया गया है बेसिकली इस विधेयक में, लेकिन समिति के द्वारा इसको आंशिक रूप से बरकरार रखे जाने की सिफारिश की गई है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। दूसरा पॉइंट है आपका, उच्चतम न्यायालय ने व्यभिचार से संबंधित आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे को निरस्त कर दिया था। तो इसमें देखते हैं समिति के द्वारा क्या सिफारिश की गई है। तो यहाँ पर कहा गया है कि व्यभिचार को लैंगिक रूप से तटस्थ बनाकर इसे फिर से अपराध घोषित किया जाना चाहिए। तो ये समिति के द्वारा यहाँ पर सिफारिश की गई है। तीसरा है आपका विधेयक द्वारा किया गया बदलाव। आईपीसी के प्रावधानों के तहत अपराधियों को छह प्रकार की सजाएं दी जाती हैं, जैसे मृत्युदंड, आजीवन कारावास, कारावास, संपत्ति की जब्ती, जुर्माना और सामुदायिक सेवा। तो समिति के द्वारा कहा गया है कि न्यायिक दंडाधिकारियों को सजा के रूप में सामुदायिक सेवा लागू करने में सक्षम बनाया जाना चाहिए। तो ये था आपका फोर्थ पॉइंट है, ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक रूप से एफआईआर दर्ज करवाने की व्यवस्था करना। तो ये इस इन विधेयकों के द्वारा किया गया है। सिफारिश सब, जबकि समिति के द्वारा सिफारिश की गई है कि केवल राज्य निर्दिष्ट तरीकों के माध्यम से ही ऑनलाइन एफआईआर की अनुमति दी जानी चाहिए। नेक्स्ट है गिरफ्तारी के दौरान हथकड़ी का उपयोग करना। तो इसके देखिए समिति के द्वारा कहा गया है कि आर्थिक अपराधों के अपराधियों हेतु हथकड़ी के उपयोग को प्रतिबंधित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल रिकॉर्ड की स्वीकार्यता बढ़ाना। यहाँ पर समिति के द्वारा कहा गया है, संसद की स्थायी समिति के द्वारा कहा गया है इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल रिकॉर्ड का उचित प्रबंधन सुनिश्चित किया जाना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं आपका आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित यह आपकी संसदीय स्थायी समिति की रिपोर्ट है, जहां पर निम्नलिखित सिफारिशों को किया गया है जिन्हें हमने अभी यहां पर डिस्कस किया है। यहां पर हमने ये भी देखा कि इस इन विधेयकों के द्वारा कानूनों में कौन-कौन सा बदलाव किया गया है। हमने ये भी देखा कि ये तीन विधेयक कौन-कौन से थे और कौन-कौन से विधेयक का ये स्थान लेंगे जो आपके नए विधेयक आए हैं हाल ही में आपराधिक कानूनों में सुधार से संबंधित। तो काफी अच्छे से ये न्यूज़ अभी हमें समझ में आ गई है। चलिए अभी तीसरी न्यूज़ को देखते हैं। देखिए तीसरा है आपके सामने सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान। इसको अभी यहाँ पर अच्छे से समझते हैं। सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों के शीघ्र निपटान की निगरानी के लिए उच्च न्यायालयों को दिशा निर्देश जारी किए हैं। तो आप देख सकते हैं ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों के शीघ्र निपटान की निगरानी के लिए उच्चतम न्यायालयों हाई कोर्ट्स को दिशा निर्देश जारी किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ये दिशा निर्देश लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 से संबंधित एक याचिका की सुनवाई करते हुए जारी किए हैं। इस याचिका में उक्त अधिनियम की धारा 8(3 को चुनौती दी गई थी। तो आप ये देख सकते हैं लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8(3 कम से कम 2 साल की सजा वाले अपराधों के दोषी उम्मीदवारों को 6 वर्षों के लिए चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित करती है। तो इसको आपको थोड़ा सा ध्यान देना है क्योंकि ये आपका न्यूज़ में है। ये एक्ट आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पार्लियामेंट टॉपिक से। लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8(3 क्या कहती है? इसके द्वारा ऐसा कहा गया है कि कम से कम 2 साल की सजा वाले अपराधों के दोषी उम्मीदवारों को 6 वर्षों के लिए चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित करती है। तो यह बेसिकली इन्हें 6 वर्षों के लिए चुनाव लड़ने से प्रतिबंधित करती है। सुप्रीम कोर्ट के निम्नलिखित दिशा निर्देश यहाँ पर जारी किए गए हैं। अभी हमें यहाँ पर देखने हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इनसे रिलेटेड क्या चीजें कही गई हैं। देखिए यहाँ पर हमने समझा सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान, जहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक निर्देश आया है। सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें जल्दी से जल्दी निपटाने का आदेश दिया है, क्योंकि यहाँ पर एक सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी जैसा कि आपने देखा, और यहाँ पर लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8(3 को चुनौती दी गई थी। और धारा 8(3 क्या कहती है यहाँ पर हमने इसे भी अच्छे से देख लिया है। अभी हम समझेंगे सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश क्या सब जारी किए गए हैं। देखिए सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहाँ पर कहा गया है, सुप्रीम कोर्ट ने उच्च न्यायालयों को सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित मामलों के शीघ्र निपटान के लिए स्वतः स्वतः संज्ञान लेकर इन मामलों को दर्ज करने का निर्देश दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट से कहा है कि आप स्वतः संज्ञान लेकर जो भी सांसद और विधायक के खिलाफ लंबित मामले हैं उनका जल्दी से जल्दी निपटारा करें। इन मामलों को in re designated courts of MP MLA शीर्षक के तहत दर्ज किया जाएगा। ऐसे मामलों की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली विशेष पीठ के द्वारा की जा सकती है। डेसिग्रेटेड पद नामित न्यायालय निम्नलिखित को प्राथमिकता देगा। सबसे पहला, सांसदों और विधायकों के खिलाफ मृत्युदंड या आजीवन कारावास की सजा वाले आपराधिक मामले। तो आप देख सकते हैं ये जो न्यायालय होगा, कोर्ट होंगे, सबसे पहले कौन से आ, मामलों को यहाँ पर निपटाने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले सांसदों और विधायकों के खिलाफ जो भी मृत्युदंड या आजीवन कारावास की सजा से रिलेटेड आपके आपराधिक मामले हैं उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। दूसरा, पाँच वर्ष या अधिक के कारावास की सजा वाले आपराधिक मामलों को दूसरे नंबर पर यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। तीसरा, कुछ अन्य मामले होंगे। ट्रायल कोर्ट दुर्लभ और अपरिहार्य कारणों को छोड़कर अन्य किसी भी आधार पर मामलों का स्थगन नहीं करेगा। उच्च न्यायालय को संविधान के अनुच्छेद 227 के तहत अपनी शक्तियों का उपयोग करके ऐसे मामलों की प्रभावी निगरानी के लिए उपाय करने होंगे। अनुच्छेद दो सौ इकहत्तर एक, प्रत्येक उच्च न्यायालय उन राज्य क्षेत्रों में जहां वह अपनी अधिकारिता का उपयोग करता है सभी न्यायालयों और अधिकरणों का अधीक्षण करेगा। ऐसा आर्टिकल 227 एक आपका कहता है। देखिए, ऐसे मामलों से जुड़े सुप्रीम कोर्ट के अन्य निर्णय भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहला है आपके सामने लिली थॉमस बनाम भारत संघवाद 2013 का है। इसमें कहा गया था जिन विधायकों और सांसदों को किसी अपराध में कम से कम दो साल की जेल की सजा सुनाई गई है वे सदन के सदस्य नहीं रहेंगे। ऐसा कब कहां पर कहा गया है? तो ये था आपका लिली थॉमस बनाम भारत संघवाद 2013। दूसरा है आपके सामने भारत संघ बनाम एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स वाद 2002। यहाँ पर मतदाताओं को चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के बारे में पूर्ण जानकारी प्राप्त करने का मौलिक अधिकार है। तो आप देख सकते हैं भारत संघ बनाम एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स वाद 2002 में क्या कहा गया था? यहाँ पर कहा गया था, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऐसा कहा गया कि मतदाताओं को चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों के बारे में पूर्ण जानकारी प्राप्त करने का मौलिक अधिकार है। फिर तीसरा केस है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने राजनीतिक दलों के लिए अपने उम्मीदवारों के खिलाफ लंबित आपराधिक मामलों का विवरण अपनी वेबसाइट्स पर प्रकाशित करना अनिवार्य कर दिया था। तो ऐसा 2018 में किया गया था सुप्रीम कोर्ट ने राजनीतिक दलों के लिए। तो यहाँ पर हमने देखा सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट केस यहाँ पर दिए गए हैं, तो इसे हमने यहाँ पर काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टॉपिक आपका यहाँ पर समाप्त हो जाता है। यहाँ पर हम बात कर रहे थे सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान। ये न्यूज़ क्या थी? तो न्यूज़ आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जिन भी सांसदों और विधायकों के खिलाफ कोई भी आपराधिक मामला चल रहा है उनका जल्दी से जल्दी निपटारा करने के लिए निर्देश दिए गए हैं। तो इसे हमने काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। देखिए नेक्स्ट टॉपिक है आपके सामने इनेबलिंग। देखिए इसको आप एनकोर भी पढ़ सकते हैं, तो ये आपका एनकोर टॉपिक यहाँ पर दिया गया है। एनकोर की फुल फॉर्म क्या होती है, सबसे पहले इसे समझिए। तो एनकोर की फुल फॉर्म होती है enabling communications on real time environment. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए भारत निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एनकोर के माध्यम से उम्मीदवारों एवं चुनाव से संबंधित संपूर्ण प्रबंधन के लिए एक इन हाउस सॉफ्टवेयर डिजाइन किया है। तो आपने यहाँ पर देखा ये आपका न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में election commission of India Bharat निर्वाचन आयोग ने एनकोर के माध्यम से उम्मीदवारों एवं चुनाव से संबंधित संपूर्ण प्रबंधन के लिए एक इन हाउस सॉफ्टवेयर डिजाइन किया है। यह एक एंड टू एंड एप्लीकेशन है। यह रिटर्निंग अधिकारियों को डाले गए वोटों को डिजिटल रूप देने, राउंड वार डेटा का सारणीबद्ध करने और फिर मतगणना की अलग-अलग वैधानिक रिपोर्ट प्राप्त करने में सक्षम बनाएगा। एनकोर स्क्रूटनी, एनकोर स्क्रूटनी क्या होता है? यह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की एक एप्लीकेशन है। आपको याद रखना है एनकोर स्क्रूटनी यह इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की एक एप्लीकेशन है। यह रिटर्निंग अधिकारियों को उम्मीदवारों द्वारा ऑनलाइन दाखिल किए गए नामांकन की जांच करने में सक्षम बनाता है। एनकोर नोडल ऐप, इसके माध्यम से अग्निशमन, शिक्षा, पुलिस, पर्यावरण जैसे विभाग राजनीतिक दलों या उम्मीदवारों को रैलियां व रोड शो आयोजित करने के लिए अनामित प्रमाण पत्र देते हैं। तो ये था आपका एनकोर, जो कि एक आपका यहाँ पर देख सकते हैं एक यहाँ पर सॉफ्टवेयर इसे डिजाइन किया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एनकोर के माध्यम से उम्मीदवारों और चुनाव से संबंधित संपूर्ण प्रबंधन के लिए इस सॉफ्टवेयर को बेसिकली यहाँ पर डिजाइन किया गया है। चलिए अभी दूसरे टॉपिक को हम समझते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका फिल्म पायरेसी को रोकना। इसे आपको काफी अच्छे से समझना है। फिल्म पायरेसी क्या होती है, ये न्यूज में क्यों है। देखिए फिल्म पायरेसी को रोकना, सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने फिल्म पायरेसी को रोकने के लिए एक संस्थागत तंत्र की स्थापना की है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले समझिए कि ये आपका न्यूज़ में क्यों है। तो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी हाल ही में सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने फिल्म पायरेसी को रोकने के लिए एक संस्थागत तंत्र की स्थापना की है। इसके तहत पायरेसी के खिलाफ शिकायतें प्राप्त करने के लिए केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय से नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए हैं।
इसके लिए सिनेमेटोग्राफ संशोधन अधिनियम 2023 के तहत एक तंत्र स्थापित किया गया है। कौन से अधिनियम के तहत? सिनेमेटोग्राफ संशोधन अधिनियम 2023। मूल कॉपीराइट धारक या उसके द्वारा अधिकृत कोई भी व्यक्ति कंटेंट की पायरेसी के मामलों की शिकायत दर्ज करा सकता है। तो आप देख सकते हैं पायरेसी की शिकायत कौन दर्ज कराता है, या तो मूल कॉपीराइट धारक होना चाहिए जिसका वो कंटेंट है, या उसके द्वारा अधिकृत कोई भी व्यक्ति कंटेंट की पायरेसी के मामलों की शिकायत दर्ज करा सकता है। इसके अलावा गैर अधिकृत व्यक्तियों की शिकायतों के लिए अधिकारी शिकायत की वास्तविकता की जांच करेगा। इसके लिए वह हर मामले की अलग-अलग सुनवाई कर सकेगा, कर सकता है। अधिकारी के निर्देश के बाद मध्यवर्तियों को 48 घंटे की अवधि के भीतर ऐसे सभी इंटरनेट लिंक्स हटाने होंगे जहां पायरेटेड कंटेंट होस्ट किया जा रहा है। मध्यवर्ती डिजिटल प्लेटफॉर्म्स होते हैं। देखिए नेक्स्ट है आपका, देखिए इसके अलावा गैर अधिकृत व्यक्तियों की शिकायतों के लिए, एक मिनट चलिए आगे देखते हैं। देखिए हमने यहाँ पर देखा कि मध्यवर्ती डिजिटल प्लेटफॉर्म्स होते हैं। इसके अलावा पायरेसी पर अंकुश लगाने के लिए सिनेमेटोग्राफ संशोधन अधिनियम 2023 पारित किया गया है। इसके तहत सिनेमेटोग्राफ अधिनियम उन्नीस सौ बावन में संशोधन किया गया है। यह मौजूदा कानूनों का समर्थन करता है, जैसे कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन और सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000। तो इसे हम यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए इंटरनेट के प्रसार के साथ ही फिल्मों और अन्य संबंधित कंटेंट की चोरी बढ़ गई है। तो जैसे जैसे इंटरनेट आपका बढ़ता जा रहा है वैसे ही फिल्मों और अन्य संबंधित कंटेंट की चोरी बढ़ती जा रही है, जिसमें इनकी अनाधिकृत नकल तैयार की जाती है। तो यही है आपका फिल्म पायरेसी, बेसिकली किसी के कंटेंट को चोरी करना। इससे फिल्म उद्योग को हर साल बीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपका सिनेमेटोग्राफ संशोधन अधिनियम 2023 के कुछ मुख्य प्रावधान दिए गए हैं। सबसे पहला प्रावधान है, यह अधिनियम फिल्मों की अनाधिकृत रिकॉर्डिंग और उसे दिखाने पर रोक लगाता है। यह अपराध के लिए सजा और जुर्माने का प्रावधान भी करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने डिस्कस किया है फिल्म पायरेसी को रोकना। हमने देखा कि ये आपका न्यूज़ में क्यों था और ये आखिर क्या होता है। तो बेसिकली ये दूसरे के कंटेंट, दूसरे की फिल्म को चोरी करके उसको बेचना होता है। इसे हमने काफ़ी अच्छे से यहाँ पर समझ लिया है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका Polity and Governance का करंट अफेयर Complete हो जाता है पूरे वन मंथ का, नवंबर मंथ का। नवंबर मंथ की ही मैगजीन अभी आपकी लेटेस्ट मार्केट में आई हुई है। इसे काफ़ी अच्छे से हमने डिस्कस कर लिया है। तो आपका Polity and Governance का करंट अफेयर यहाँ पर क-, कवर हो गया है पूरा अच्छे से। अभी हम इसके बाद international relation, international current affair को डिस्कस करना यहाँ पर शुरू करेंगे। इसकी आपकी नेक्स्ट वीडियो आएगी, इसे भी आपको ज़रूर देखना है। इसकी प्लेलिस्ट इसी चैनल पर बना दी गई है तो या बना दी बना दी गई है तो आप वहाँ से प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं।
Polity and Governance के करंट अफेयर को हमने तीन पार्ट में यहाँ पर कवर किया है। इसकी एक MarathonClass बना दी जाएगी, देन आप एक वीडियो में पूरा करंट अफेयर काफ़ी अच्छे से देख पाएंगे। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.